कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं नैन का फियांसे जियांगलिन और उसकी स्टेप सिस्टर दोनों मिलकर उसको चीट कर रहे होते हैं और यहाँ पे पता चलता है कि नैन के ट्वेंटी फिफ्थ बर्थडे पर उसकी माँ ने अपनी आखिरी सांसें लेते हुए उसे प्रॉमिस लिया था कि वह जियांगलिन से शादी करके उनकी आखिरी विशेष को पूरा करेगी। लेकिन आज का नज़ारा देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है। लेकिन नैन बाकी लड़कियों की तरह बेचारी नहीं थी और वे अपने फियांसे से रिवेंज उसी के तरीके से लेने की सोचती है। नैन देखती है कि इसी होटल में उसके फियांसे जियांगलिन के अंकल लूजोंग हैं, जो उसके बॉस भी थे और नैन तीन सालों से उनकी असिस्टेंट थी। नैन भाग के लूजोंग के पास जाती है और सोचती है कि जियांगलिन उसके स्टेप सिस्टर के साथ सो रहा है तो वह उसके अंकल के साथ नाइट स्पेंड करेगी। लूजोंग नैन को खुद से अलग कर देता है, लेकिन नैन बोली, मैं तीन सालों से आपके साथ काम करते हुए आ रही हूँ, लेकिन मैंने कभी भी आपको किसी औरत के आसपास नहीं देखा। लूजोंग उसे बाहर जाने के लिए बोलता है, लेकिन नैन बेडरूम में चली जाती है और ऊपर से उसके ड्रिंक को भी पीने लगती है। लूजोंग बोलता है कि तुमको क्या चाहिए और नैन उसको किस करने लगती है, जो लूजोंग के लिए बहुत ही शॉकिंग था और वह गुस्सा करने लगता है और बोलता है कि तुम मेरी असिस्टेंट हो, फिर भी तुम आज कुछ ज़्यादा ब्रेव नहीं बन रही हो जो तुमने मुझको किस कर लिया। लेकिन नैन जानबूझकर अपने शब्दों से लूजोंग को इंस्टिगेट करती है और लूजोंग इंस्टिगेट होकर उसको किस करने लगता है और इसके बाद दोनों इंटीमेट होते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग जब नैन की आंखें खुलती है तो वह देखती है कि लूजोंग स्मोक कर रहा है और वह नैन को ऑफर करता है, लेकिन नैन मना कर देती है कि एडिक्शन सही नहीं है। लूजोंग बोलता है कि तुम और मेरा नेफ्यू तीन मंथ में शादी करने जा रहे हो, लेकिन फिर भी तुमने मुझे इंस्टिगेट किया। और यहाँ नैन बता देती है कि जियांगलिन उसकी स्टेप सिस्टर के साथ मिलकर उसको चीट कर रहा है और ये सुनकर लूजोंग उसको वार्न करता है कि जियांगलिन मेरा नेफ्यू है, तो तुम अपना रिवेंज लेने के लिए कभी मुझे यूज़ करने की कोशिश मत करना। लेकिन नैन उल्टा लूजोंग के साथ फ्लर्ट करने लगती है और जब भी लूजोंग के पास जियांगलिन की कॉल आती है कि उसे नैन कहीं नहीं मिल रही है और वह लूजोंग की असिस्टेंट थी, इसीलिए उसने नैन के बारे में पता लगाने के लिए लूजोंग को कॉल किया था। कॉल कट होने के बाद नैन बोली, लगता है मिस्टर लू को मेरे साथ नाइट स्पेंड करने के बाद भी कोई फीलिंग्स नहीं आई। और ये सुनते ही लूजोंग उस पर गुस्सा करने लगता है कि मैं ऐसा पर्सन नहीं हूँ जिसे लोग इजली मैनिपुलेट करने की कोशिश करें, तो आगे से कभी भी मुझे प्रोवोक करने की हिम्मत मत करना, और वहाँ से चला जाता है। लेकिन नैन नोटिस करती है कि लूजोंग का कोल्ड बिहेवियर है, फिर भी उसने उसके लिए ब्रेकफास्ट तैयार करके रखा था और ये चीज़ उसे इंटरेस्टिंग लगती है। नेक्स्ट जब नैन अपने ऑफिस जाती है तो उसकी फ्रेंड एक फाइल प्रेसिडेंट ऑफिस में देने के लिए बोलती है। रात के बारे में सोचकर नैन थोड़ा सा एम्बेरस थी, इसीलिए वह पलकें झुकाकर लूजोंग से बात कर रही होती है। लेकिन नैन का ऐसा नेचर था कि वह यहाँ भी लूजोंग को टीज करने लगती है और बोलती है कि उसे रात में उनके साथ बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि वह कैसे भी करके लूजोंग को परेशान करना चाहती थी। जब नैन अपने घर आती है तो उसकी स्टेप सिस्टर पूछने लगती है कि वह रात भर कहाँ गायब थी और नैन को तो उसकी सिस्टर का असलियत पहले से ही पता था कि वह उसके फियांसे के साथ मिलकर उसको चीट कर रही है, इसीलिए वह उल्टा उसके लव बाइट को इंडिकेट करके बोलने लगती है कि ऐसा लग रहा है कि तुम रात भर कहीं गायब थी। लेकिन उसकी स्टेप मदर भी नैन को ही उल्टा सीधा बोलने लगती हैं, जिससे नैन गुस्से में अपनी स्टेप मदर को थप्पड़ मारती है और इस बात पर उसकी स्टेप सिस्टर गुस्सा करने लगती है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई उसकी मदर पर हाथ उठाने की, और धमकी देने लगती है कि वह फादर से बोलकर उसके एंगेजमेंट को टर्मिनेट करवा देगी। और नैन तो समझ ही रही थी कि वह उसका एंगेजमेंट जियांग लिन के साथ क्यों कैंसिल करवाना चाहती है, इसीलिए वे बोली कि मेरी मदर ने मरने से पहले जियांग लिन और मेरा मैरिज कॉन्ट्रैक्ट बनवाया था, इसीलिए वह एंगेजमेंट को किसी भी कीमत पर ख़त्म नहीं करने वाली है। और यहाँ एक फ्लैशबैक से पता चलता है कि नैन की मदर किसी हार्ट प्रॉब्लम से जूझ रही थी और बताती हैं कि जब उनको हार्ट अटैक आया था तो जियांग लिन ही उन्हें हॉस्पिटल लेकर आया था और जब भी आज वे जिंदा हैं। और वे बोलती हैं कि उन्हें उसकी बहुत ही चिंता है कि उनके मरने के बाद उसका क्या होगा। और वे कहती हैं कि उन्होंने उसकी मैरिज को उसके चाइल्डहुड फ्रेंड जियांग लिन के साथ तय कर दिया है क्योंकि वे बहुत ही अच्छा लड़का है। और इसी के साथ वे अपनी आखिरी सांसें लेती हैं। लेकिन अब नैन सोच रही होती है कि मॉम, आपने जियांग लिन के बारे में बहुत ही गलत सोचा था कि वे एक अच्छा लड़का है। थोड़ी देर बाद उसके पास मिस्टर लू की कॉल आती है और वे उसे क्लब हाउस में मिलने के लिए बुलाते हैं क्योंकि वहाँ पे उनकी एक मीटिंग थी। लेकिन नैन उन्हें टीज करने लगती है कि वह उसे इतनी रात में कॉल कर रहे हैं, क्या सही में कोई ऑफिशियल मीटिंग है या फिर प्राइवेट। मिस्टर लू बोलते हैं कि मैं तुमको वार्न कर रहा हूँ, पिछली रात जो भी हमारे बीच में हुआ वो बस एक एक्सीडेंट था और नेक्स्ट टाइम ऐसा कुछ नहीं होने वाला है और हमारा रिलेशन हमेशा एक सुपीरियर और सबऑर्डिनेट का ही होगा। हम देखते हैं कि लूजंग का बिजनेस पार्टनर सॉन्ग नायन, जो लूजंग का फ्रेंड भी होता है, वे लूजंग को टीज कर रहा होता है कि तुम्हारे गले पे सब निशान कैसे हैं। और जब भी वहाँ पे नैन आती है और सॉन्ग नियान उसको अपने पास बैठने के लिए बोलता है क्योंकि वह उसको बहुत अच्छी तरीके से जानता था, लेकिन मिस्टर लू नैन को अपने पास बैठने के लिए बुलाते हैं और चाहे वे नैन के सामने कितना ही कोल्ड बिहेव क्यों ना कर रहे हों, लेकिन वे नैन के लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो गए थे। सॉन्ग नियान लूजंग के गले का निशान दिखाकर नैन से पूछने लगता है कि क्या तुमको पता है कि मिस्टर लू किसके साथ नाइट स्पेंड करके आए हैं, क्योंकि तुम ही मोस्टली टाइम उनके साथ रहती हो। लेकिन नैन हंसते हुए बोलती है कि उसको खुद नहीं पता। सॉन्ग नियान बोलता है कि हम और लूजंग जब भी बाहर आते हैं वे कभी भी किसी लेडीज को अपने साथ लेकर नहीं आते हैं। और वे लूजंग से पूछने लगता है कि फिर तुम यहाँ पे नैन को क्यों लेकर आए हो, लेकिन लूजंग कोई भी जवाब नहीं देता है। और सॉन्ग नियान मजाक मजाक में बोलने लगता है कि कहीं तुमने नैन के साथ तो नाइट स्पेंड नहीं किया। और ये सुनकर दोनों हैरान हो जाते हैं। और यहाँ हमें एज ऑडियंस पता चलता है कि लूजंग शायद नैन को बहुत ही मिस कर रहे थे जब भी उन्होंने ऑफिशियल वर्क के बहाने उसे क्लब हाउस में बुलाया था, लेकिन बस वे ऊपर ऊपर से नैन के साथ कोल्ड बिहेव करते थे। और अब सिचुएशन ज़्यादा ऑकवर्ड ना हो इसीलिए नैन उनको ड्रिंक सर्व करने लगती है और सॉन्ग नियान से बोलने लगती है कि तुम लूजंग को टीज करना बंद करो, और कहती है कि लूजंग अभी भी वर्जन है और मैं उनकी इन लॉ हूँ, तो मेरे साथ वे नाइट स्पेंड कैसे कर सकते हैं। और वह जानबूझकर लूजंग को टच करती है। और इसके बाद सॉन्ग नियान से बिजनेस से रिलेटेड बातें करने लगती है। लूजंग देखता है कि नैन बहुत ही ड्रिंक कर रही है और सॉन्ग नियान के साथ बहुत ही घुल मिलकर बातें कर रही है, इसीलिए थोड़ी देर बाद जब नैन वॉशरूम से बाहर आती है तो लूजंग उसको अपने क्लोज खींच लेता है। नैन बोलती है कि वह उसको जाने दें क्योंकि उसे अभी बिजनेस से रिलेटेड डिस्कशन करनी है, लेकिन लूजोंग कहता है कि आज तुमने कुछ ज़्यादा ही बात कर लिया। और नैन जानबूझकर लूजोंग से बोलने लगती है कि क्या वे सॉन्ग नियान को बताना चाहते हैं कि उन्होंने उसके साथ नाइट स्पेंड किया था।
और ये सुनते ही लुजोंग उसको ज़बरदस्ती किस करने लगता है, जिससे नैन उनको रोक कर बोलती है कि आपने कहा था कि ऐसा नेक्स्ट टाइम नहीं होगा, तो आप ये सब क्यों कर रहे हो। लूजंग उसे जियान लिन से ब्रेकअप करने के लिए बोलते हैं क्योंकि जो वे दोनों कर रहे थे उन्हें सही नहीं लग रहा था। लेकिन नैन कहती है कि उन्हें इतनी टेंशन क्यों हो रही है, वे दोनों एडल्ट हैं और उन दोनों के बीच में बस एडल्ट वाली चीज़ें चल रही है और वह उन्हें कभी भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को नहीं बोलेगी। और यहाँ नैन के दिमाग में यही चल रहा था कि जैसे जियांग लिन उसकी सिस्टर के साथ मिलकर उसको चीट कर रहा है, वह भी ऐसा ही करने वाली है। और उसे लूजंग को टीज करने में बहुत ही अच्छा लगता था। और यहाँ पे लूजंग को देखकर साफ पता चल रहा था कि वे नैन के बोल्ड नेचर से कुछ ज़्यादा इंप्रेस्ड हो चुके हैं। जल्दी लूजंग के पास जियांग लिन की कॉल आती है और वे बताता है कि उन्हें ग्रैंडपा ने फैमिली डिनर पर इन्वाइट किया है, इसीलिए वे टाइम निकाल कर आ जाएं क्योंकि वे अपने फियांसे नैन से उनको मिलवाना चाहता था। लेकिन उसको क्या ही पता था कि नैन और लूजंग का रिश्ता कुछ ज़्यादा ही आगे बढ़ चुका है। बाद में सबको हम डिनर टेबल पर देखते हैं और यहाँ ग्रैंडपा को पता चलता है कि नैन लूजंग के असिस्टेंट है और लूजंग से बताते हैं कि जल्दी नैन उनकी डॉटर इन लॉ बनने वाली है, इसीलिए उसे वर्कलोड कम देने के लिए कहते हैं। लेकिन लूजंग बोलता है कि उसके लिए सारे एम्प्लॉयज इक्वल हैं, जिससे जियांग लिन ग्रैंडपा से बोलता है कि आप नैन के बारे में फिक्र मत कीजिए, नैन बहुत ही स्ट्रांग है और उसकी तारीफ करने लगता है। लेकिन नैन सोच रही होती है कि ये सारी चीज़ें वे उसकी सिस्टर के बारे में भी बोल रहा था। ग्रैंडपा बताते हैं कि नैन और जियांग लिन की शादी तीन मंथ्स बाद होने वाली है और इसी बीच नैन जानबूझकर लूजंग को टच करने लगती है और ग्रैंडपा से बोलती है कि उसे अच्छा नहीं लग रहा है कि लूजंग अभी भी सिंगल हैं और वे और जियांग लिन शादी करने जा रहे हैं। जिससे जियांग लिन बोलने लगता है कि मैंने अंकल को कभी भी किसी लेडीज़ के साथ नहीं देखा, शायद उनको औरतें पसंद नहीं है। और लूजंग नैन के पैरों को पकड़ लेता है और बोलता है हाँ मुझे औरतें पसंद नहीं है, स्पेशली जो बहुत ज़्यादा बोल्ड होती हैं। जिससे नैन घबरा जाती है और बहाना बनाने लगती है कि बस उसका गला चोक हो गया है और जियांग लिन उसको पानी ऑफर करता है और वह नोटिस करता है कि नैन के गले पे मार्क है और वह गुस्सा करने लगता है। और ये चीज़ नैन और लूजंग दोनों के लिए बहुत ही एम्बेरसमेंट वाली बात थी। लेकिन नैन कहती है कि शायद किसी मच्छर ने कल रात उसे बाइट कर लिया था। और इसके बाद वह जियांग लिन पर गुस्सा करने लगती है कि तुमको लग रहा है कि मैं तुमको चीट कर रही हूँ, जिससे वह शांत हो जाता है और माफ़ी मांगने लगता है कि उसने उसको मिसअंडरस्टूड कर लिया। और नैन बोलती है कि जब एक बार ट्रस्ट ब्रेक हो जाता है तो उसे इसलिए फिक्स नहीं कर सकते हैं और जानबूझकर बोलती है कि अगर तुमको लगता है कि मैंने तुम्हें चीट किया है तो हमारी वेडिंग को कैंसिल कर सकते हो। और नैन के नाटक को देखकर लूजंग की हंसी छूट जाती है, जिसे जियांग लिन कहता है कि अंकल आप हंस क्यों रहे हैं, लेकिन लूजंग कहता है कि बस ऐसे ही। और इसके बाद नैन बोलती है कि उसने डिनर कर लिया है और वह जा रही है। जब भी वह देखती है कि जियांग लिन के पास उसकी स्टेप सिस्टर की कॉल आ रही है, लेकिन जियांग लिन झूठ बोल देता है कि उसे कुछ इंपॉर्टेंट काम आ गया है इसीलिए वह जा रहा है और वह उसको घर नहीं छोड़ पाएगा। लेकिन लूजंग बोलता है कि वह कंपनी जा रहा है तो वह उसके घर उसको छोड़ देगा। और इसके बाद वह फोर्सली नैन को कार में बिठाकर उसको किस करने लगता है और उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है।
लेकिन नैन उसको रोक देती है कि वह क्या कर रहा है, कहीं किसी ने देख लिया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन लूजंग उसको अनड्रेस करने लगता है और इसके बाद दोनों इंटीमेट होते हैं और यहाँ पे साफ पता चल रहा था कि वह नैन को लेकर कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड हो गया है। नेक्स्ट जब नैन ऑफिस में लूजंग को देखती है तो उसे लूजंग के साथ बिताए गए सारे मोमेंट्स की याद आने लगते हैं, लेकिन लूजंग चुपचाप उसके सामने से निकलकर अपने ऑफिस में चला जाता है। थोड़ी देर में उसकी कलीग बताती है कि मिस्टर लू ने उसे फाइल लेकर ऑफिस में बुलाया है और नैन उस फाइल को लेकर आती है और यहाँ पे मिस्टर लू को टीज करने लगती है कि जल्द ही वे दोनों बिजनेस ट्रिप पर जाने वाले हैं तो उसे एक रूम बुक करनी चाहिए या दो। और लूजंग बोलता है कि ये वॉकिंग टाइम है तो कम से कम उसे इस टाइम तो ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। लेकिन नैन बोलती है कि वह तो बस वर्क से रिलेटेड ही क्वेश्चनिंग कर रही है, जिससे लूजंग उसे अपने क्लोज लाकर बोलता है कि तुम्हें मेरे साथ खेलने का कुछ ज़्यादा ही शौक है और उसको किस करने लगता है। और जब भी ऑफिस के बाहर जियांगलिन नॉक करता है और ऑफिस के अंदर आने लगता है, लूजंग बोलता है कि जियांगलिन यहीं पे आ रहा है, अगर उसने तुम्हें मेरे साथ देख लिया तो क्या होगा, क्या तुमको डर नहीं लगता है? जिससे नैन कहती है कि जितना मुझको पता है आप भी नहीं चाहोगे कि जियांगलिन को हमारे बारे में पता चले। और लूजंग उसको अपने टेबल के नीचे छुपने के लिए बोलता है। ऑफिस के अंदर आके जियांगलिन कहता है कि वह नैन के लिए उसकी फेवरेट केक लेकर आया है, लेकिन वह कहीं दिख नहीं रही है। और लूजंग बताता है कि उसने उसे कुछ इंपॉर्टेंट काम से बाहर भेजा है। और अब नैन सोचने लगती है कि कैसे लूजंग ने डिनर टाइम पर उसको टीज किया था, इसीलिए वह जानबूझकर लूजंग को टच करने लगती है ताकि उसको परेशान कर सके, इसीलिए लूजंग उसके हाथ को पकड़ लेता है। जियांगलिन कहता है कि उनके ऑफिस में से बहुत ही फेमिलियर परफ्यूम की स्मेल आ रही है जैसे नैन यूज़ किया करती है। लूजंग बोलता है कि नैन उसकी असिस्टेंट है तो वह इस ऑफिस में आती जाती रहती है, तो शायद इसी वजह से उसकी फ्रेगनेंस आ रही है। थोड़ी देर बाद जियांगलिन नैन को कॉल करने लगता है, जिससे नैन जल्दी से अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देती है। और जियांगलिन बोलने लगता है कि उनके डेस्क के नीचे से वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही है और वह देखने के लिए जाने लगता है, लेकिन लूजंग बोलता है कि उसका सेलफोन नीचे गिर गया था और वह कहता है कि अभी उसकी मीटिंग है तो यहाँ से वह जा सकता है और जियांगलिन चला जाता है। अब फाइनली नैन टेबल के नीचे से बाहर आती है और लूजंग बोलता है कि क्या तुम अभी भी सब कुछ कंटिन्यू करना चाहती हो? और नैन कहती है कि अगर आपको डर नहीं है तो फिर मुझे भी डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप सब कुछ स्टॉप करना चाहते हैं तो मुझे भी कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ से जाने लगती है और लूजंग बोलने लगता है कि वैसे तुम जियांगलिन को सही पागल बना रही हो। और नैन कहती है कि कहीं आपको जेलसी तो नहीं हो रही है, लेकिन लूजंग बोलता है कि वैसे तुम हो तो काफ़ी अमेजिंग, दो दो आदमियों को अपने पीछे घुमा रही हो। और नैन टीज करने लगती है और बोलती है कि मतलब आपने एक्सेप्ट कर लिया कि आप मुझसे प्यार करने लगे हैं। लेकिन लूजंग उसको कोई भी जवाब नहीं देता है और सोचने लगता है कि मैं वैसा आदमी नहीं हूँ जिसके साथ तुम आसानी से खेल सकती हो। थोड़ी देर बाद ही नैन के पास जियांगलिन की कॉल आती है और वह पूछने लगता है कि उसने उसको इतनी बार कॉल किया फिर भी उसने पिकअप क्यों नहीं किया, लेकिन नैन उसको सही से आंसर नहीं देती है। और यहाँ हम देख पाते हैं कि अभी भी जियांगलिन उसकी स्टेप सिस्टर के साथ ही है और वह गुस्सा कर रही होती है कि वह अभी भी नैन से बात क्यों कर रहा है जबकि वह उसके साथ टाइम स्पेंड करने के लिए आई है। जियांगलिन कहता है कि पता नहीं आजकल नैन उसे बहुत ही कोल्ड बिहेव कर रही है और नैन के स्टेप सिस्टर उससे सजेस्ट करती है कि वह उस पर किसी और आदमी के साथ सोने का ब्लेम लगाकर उससे अपने एंगेजमेंट को ब्रेक कर सकता है। लेकिन जियांगलिन बोलता है कि नैन वैसी पर्सन नहीं है, जिससे नैन की सिस्टर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि तुम दो मंथ के अंदर नैन से ब्रेकअप कर लो या हमारे बारे में अपनी फैमिलीज को बता दो। बाद में नैन जियांगलिन के बुलाने पर एक होटल रूम में जाती है और जियांगलिन उसके क्लोज जाने की कोशिश करता है, जिसे नैन बहाना बनाती है कि वे अभी बात लेकर आ रही है और बाथरूम में जाकर लूजोंग को कॉल करती है कि वे और जियांगलिन एक स्पेसिफिक होटल रूम में हैं, तो क्या वे उसको बाहर निकालने में हेल्प कर सकता है। लेकिन लूजोंग कहता है कि उसे कपल्स के बीच में इंटरफेयर करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और वे आने से मना कर देता है। लेकिन नैन को पूरा यकीन था कि लूजोंग जल्दी वहाँ पे आएगा और ऐसा होता भी है। लूजोंग जियांगलिन को कॉल करके बोलता है कि उसे अभी नैन की ज़रूरत है और उन्हें एक अर्जेंट बिजनेस ट्रिप पर जाना है और वे उसे पिकअप करने के लिए आ रहा है। और अब जियांगलिन भी कुछ नहीं बोल सकता था। जल्दी वहाँ पे लूजोंग आता है और जियांगलिन बोलता है कि आप कुछ ज़्यादा ही जल्दी नहीं आ गए, और लूजोंग बोलता है कि उसका काम बहुत ही अर्जेंट है, इसीलिए उसे जल्दी जाना है। और जब नैन जाने लगती है तो जियांगलिन उसको रोककर अपना ध्यान रखने के लिए बोलता है और नैन लूजोंग के साथ जल्दबाजी में वहाँ से निकल जाती है, जो जियांगलिन को थोड़ा सा अजीब लगता है। बाद में नैन लूजोंग से बोलने लगती है कि आप तो नहीं आने वाले थे, लेकिन आप तो पंद्रह मिनट पहले ही आ गए, कहीं आपको मुझसे प्यार तो नहीं हो गया है और आप उसको एडमिट नहीं कर रहे हैं। और लूजोंग उसको किस कर लेता है और बाद में पूछता है कि उसको कहाँ जाना है और नैन उसके साथ फ्लर्ट करने लगती है और बोलती है कि उसे तो बस मिस्टर लू के दिल में ही रहना है। लूजंग बोलता है कि क्या हुआ, जियांगलिन ने तुम्हें सेटिस्फाई नहीं किया, और उसे होटल रूम में लेकर आता है। और नैन उससे बहुत इनफॉर्मली होकर बात कर रही होती है, जिसे लूजंग बोलता है कि ये उन दोनों के लिए सही नहीं है और ऐसे रिश्ते का अंजाम बहुत ही बुरा होता है। लेकिन वह कहती है कि वैसे भी दो मंथ बाद जियांग और उसकी शादी होने जा रही है और ये सुनकर लूजंग को अच्छा नहीं लगता है और वह चुपचाप जाकर सो जाता है। नैन सोच रही होती है कि उसने ऐसा क्या बोल दिया जो लूजंग गुस्सा हो गए, और लूजंग सोच रहा होता है कि नैन उसे बस अपने प्लेजर के लिए यूज़ करती है और उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि अब वह नैन को लेकर बहुत ही सीरियस हो गया था। लेकिन नैन अभी भी जियांगलिन से ही शादी करना चाहती थी। दूसरी साइड जियांगलिन को डाउट होता है कि जब वह नैन के साथ होटल रूम में था, जब भी उसके अंकल को बिजनेस ट्रिप पर क्यों जाना था, इसीलिए वह उनकी कंपनी में पता लगाने के लिए आता है और वहाँ की एम्प्लॉय बताती है कि मिस्टर लू का कोई भी बिजनेस ट्रिप नहीं है। और ये जान के जियांगलिन को बहुत ही गुस्सा आता है और वह लूजंग को कॉल करके बोलता है कि उनका कोई बिजनेस ट्रिप नहीं था तो वे नैन को अपने साथ लेकर क्यों गए हैं। लेकिन लूजंग बोलता है कि वे अपनी सारी बिजनेस डिटेल को अपनी कंपनी में नहीं बताता है और कहता है कि मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ कि तुम मुझे दोबारा परेशान मत करना। अब नैन लूजंग के साथ आ तो गई थी, इसीलिए वह उनकी एक बिजनेस डील में हेल्प करने के लिए सोचती है जो बहुत ही टाइम से रुका हुआ था। इसीलिए वे उस पर्सन से मिलने के लिए जाते हैं जिसका नाम चैंग होता है। लेकिन चैंग के साथ लूजंग की कुछ खास नहीं जमती है और वह नैन को वहाँ से चलने को बोलता है। रास्ते में लूजंग नैन को उसकी फियांसे जियांगलिन को उसके स्टेप सिस्टर के साथ दिखाता है, जो दोनों हाथ में हाथ डाले आ रहे थे। और नैन को देखकर जियांगलिन उसकी स्टेप सिस्टर से अपने हाथ को छुड़ा देता है और उल्टा नैन के स्टेप सिस्टर पूछने लगती है कि वह यहाँ पे मिस्टर लू के साथ क्या कर रही है, जिससे नैन कहती है कि वह लूजंग की असिस्टेंट है तो वह उनके साथ बिजनेस ट्रिप पर आई है, लेकिन वह जियांगलिन के साथ क्या कर रही है। और सार्केस्टली बोलती है कि कहीं तुम मेरे फियांसे के साथ बिजनेस ट्रिप पर तो नहीं आई हो। जियांगलिन उसे एक्सप्लेन करने लगता है और जियांगलिन को नैन के क्लोज देखकर लूजोंग को कुछ अच्छा नहीं लगता है, लेकिन मैं कुछ कर भी नहीं सकता था। नैन कहती है उसे उसकी एक्सप्लेनेशन नहीं सुननी है और मिस्टर लू को वहाँ से चलने के लिए बोलती है। नैन की स्टेप सिस्टर जियांगलिन से बोलने लगती है कि आजकल नैन और मिस्टर लू एक दूसरे के बहुत ही क्लोज दिख रहे हैं, कहीं इन दोनों के बीच में कुछ चल तो नहीं रहा है। लेकिन जियांगलिन उल्टा उस पर गुस्सा करने लगता है कि अगर तुम मेरे साथ आने का जिद नहीं करती तो अब तक सब कुछ ठीक होता, क्योंकि नैन ने उन दोनों को एक साथ देख लिया था। अब जियांगलिन सोच रहा होता है कि उसे कैसे भी करके नैन के सामने सब कुछ क्लियर करना है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। दूसरी साइड नैन मिस्टर लू को बोलती है कि उसने दो रूम बुक करवा दिया है और उनके होटल रूम का की देती है और टीज करते हुए बोलती है कि मेरा रूम जस्ट आपके रूम के साइड में है, अगर आपको कुछ भी अर्जेंट काम हो तो आप मुझे किसी वक्त भी कॉल कर सकते हैं, मैं हमेशा आपके लिए अवेलेबल रहूँगी। और इस बात पर मिस्टर लू बोले कि मैं चाहता हूँ कि आज रात तुम मेरे साथ रहो। और दोनों एक ही होटल रूम में जाते हैं और इसके बाद एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। यहाँ दोनों अपने रिलेशनशिप को लेकर बहुत ही कंफ्यूज थे, लेकिन हमें ऐसा ऑडियंस पता चल गया था कि दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया है, लेकिन इस चीज़ का एहसास उन्हें अभी तक नहीं हुआ था, क्योंकि नैन तो बस अपने फियांसे की वजह से मिस्टर लू के साथ इंटीमेट होती थी और मिस्टर लू नैन से बहुत ही अट्रैक्ट हो गए थे। जल्दी होटल में जियांगलिन आकर नैन के डोर को नॉक करता है, लेकिन कोई आदमी बताता है कि नैन इस वक्त मिस्टर लू के रूम में गई है और उसे बहुत ही गुस्सा आता है और वह अपने अंकल के रूम को नॉक करता है और पूछता है कि क्या यहाँ पे नैन है। और उसे नैन का मार्क याद आने लगता है कि कहीं सही में नैन उसे चीट तो नहीं कर रही है। और वह नोटिस करता है कि रूम ओपन है और वह अंदर जाके नैन को ढूंढने लगता है, लेकिन मिस्टर लू पूछते हैं कि वह यहाँ पे किस लिए आया है और जियांगलिन बोला कि कोई आदमी ने बताया कि नैन आपके रूम में है। और मिस्टर लू गुस्सा करने लगते हैं कि वह अपने पार्टनर को इतनी रात में उनके रूम में ढूंढने के लिए क्यों आया है। और जियांगलिन नैन के बारे में पूछता है कि क्या आपको कोई आइडिया है कि इस वक्त नैन कहाँ पर होगी। और इस बात पर मिस्टर लू गुस्सा करने लगते हैं कि वह उसके बॉस है ना कि उसके बॉडीगार्ड, और कहते हैं कि किसी को भी इतनी रात में डिस्टर्ब करना सही नहीं होता है। और जियांगलिन उन्हें सॉरी बोलकर वहां से चला जाता है। हम देखते हैं कि नैन वहीं पे छुपी हुई होती है और बोलती है कि आप एक्टिंग तो वैसे कमाल के करते हैं। मिस्टर लू बोलते हैं कि एक दिन जियांगलिन को उनके बारे में पता चल जाएगा तो वह क्या करेगी। और नैन उन्हें टीज करते हुए बोलती है कि मैं तो बस आपकी सबॉर्डिनेट हूँ, जैसा आप मुझे बोलोगे मैं वैसा ही करूंगी। जल्दी जियांगलिन नैन को कॉल करता है और गुस्से में बोलता है कि वह उसे होटल में ढूंढने के लिए आया था, लेकिन वह गायब कहाँ थी और वह किस लड़के के साथ है। नैन बोलने लगती है कि वह अपने ही होटल रूम में है और क्या वह उसको फॉलो कर रहा था, और कहने लगती है कि जब मैंने तुम्हें अपनी स्टेप सिस्टर के साथ देखा तो मैंने कुछ नहीं बोला, लेकिन तुम मुझ पर डाउट क्यों कर रहे हो। और जियांगलिन बोलने लगता है कि मैं तुम पे डाउट नहीं कर रहा हूँ, जल्दी हमारी शादी होने वाली है इसीलिए मुझे तुम्हारी फिक्र है। लेकिन नैन को तो उसका नाटक बहुत अच्छी तरीके से पता था, इसीलिए वे कॉल कट कर देती है। और मिस्टर लू हंसते हुए बोलते हैं कि तुम्हारी एक्टिंग तो मेरी एक्टिंग से कहीं ज़्यादा बेटर है। लेकिन नैन बोलती है कि ये तो उसके स्किल्स का बस एक छोटा सा नमूना है और वहाँ से जाने लगती है। लेकिन लूजोंग उसको अपने क्लोज खींच लेता है और उसे किस करने लगता है। नेक्स्ट डे दोबारा वे उस पर्सन मिस्टर चैंग से मिलने के लिए जाते हैं और चैंग मिस्टर लू को सॉन्ग नियान से इंट्रोड्यूस करवाता है क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि लूजोंग और सॉन्ग नियान दोनों ही बचपन के दोस्त हैं। और सॉन्ग नियान लूजोंग को टीज करने के लिए जानबूझकर नैन से हाथ मिलाता है, जिससे लूजोंग को जलन होने लगती है। और यहाँ पे सॉन्ग नियान मिस्टर चैंग के सामने स्ट्रेंजर की तरह बिहेव कर रहा होता है और बोलता है कि आज मैं आपको किसी से मिलवाने वाला हूँ। और जब भी वहाँ पे एक लड़की आती है जिसका नाम शायान होता है और वह उनकी कंपनी की ऑडिटर थी और वे कुछ दिन पहले ही अब्रॉड से लौट कर आई थी और लूजोंग उसको देखकर बिल्कुल भी हैप्पी नहीं था। यहाँ पे सॉन्ग नियान सबको बताता है कि शायान लूजोंग की लवर रह चुकी है और ये सुनकर नैन हैरान हो जाती है। मिस्टर चैंग नैन से पूछता है कि क्या तुमको पता था कि शायान मिस्टर लू की लवर रह चुकी है, लेकिन नैन बोलती है कि वह बस मिस्टर लू की असिस्टेंट है, इसीलिए उसने कभी भी मिस्टर लू के पर्सनल मैटर में इंटरफेयर नहीं किया। और वह शायान को देखकर खुद ही शौक थी। और लूजंग समझ रहा होता है कि नैन को शायान को देख के बुरा लगा है, इसीलिए वह बताता है कि शायान और वे बस हाई स्कूल क्लासमेट थे। और यहाँ पे नैन को उदास देखकर लूजंग को अच्छा नहीं लगता है। और सॉन्ग नियान नैन से पूछने लगता है कि लूजंग अपने लवर को देखकर हैप्पी नज़र क्यों नहीं आ रहा है। और नैन ये सुनकर और ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है और गुस्से में और ज़्यादा खाने लगती है और इस चीज़ को लूजोंग भी नोटिस करता है। जब नैन बिजनेस ट्रिप से अपने घर वापस लौट कर आती है तो दोबारा उसकी स्टेप मदर और स्टेप सिस्टर उसको परेशान करने लगती हैं और उसकी स्टेप मदर बोली कि तुम्हारे माँ के मरे एक साल हो गए, इसीलिए अब तुम उनके सामान को रूम से बाहर निकाल दो। और ये सुनकर नैन गुस्सा करने लगती है कि अगर तुम दोनों ने मेरी माँ के सामान को छूने की भी कोशिश की तो तुम लोगों के साथ अच्छा नहीं होगा, और उन्हें वार्न करके वहां से चली जाती है। बाद में नैन अपनी मदर की फोटो को देखकर बोली, माँ मैं आपको हमेशा हैप्पी देखना चाहती हूँ और मैं जियांग लिन को एक्सेप्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन जब से मैं लूजोंग के क्लोज आई हूँ उस वक्त से मुझे जियांग लिन से शादी करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। लेकिन बोलती है कि आप चिंता मत कीजिए, मैंने आपसे प्रॉमिस किया है तो मैं आपके विशेष को फुलफिल करूंगी। और वे दिल पे पत्थर रखे जियांग लिन से शादी करने के लिए तैयार थी। दूसरी साइड नैन की स्टेप सिस्टर जियांग लिन पे गुस्सा कर रही होती है कि वह नैन से अपने मैरिज को कैंसिल क्यों नहीं कर रहा है, लेकिन जियांग लिन कहता है कि इतना सिंपल नहीं है जितना वह बोल रही है। और यहाँ पे जियांग लिन को पता था कि अगर वह नैन से शादी करेगा तो उसे उसकी मदर की लेगेसी मिलेगी, क्योंकि अब वे लू फैमिली पर डिपेंड नहीं रहना चाहता था। हम देखते हैं कि शायान लूजोंग से मिलने के लिए उसके ऑफिस आई थी और लूजोंग उससे सही से बात नहीं कर रहा होता है। जब भी वहाँ पे नैन उन दोनों के लिए कॉफ़ी लेकर आती है और जब भी शायान नैन से बोलती है कि मुझे पता है कि तुम लूजोंग की असिस्टेंट हो और मुझे तुमसे मिलकर बहुत ही खुशी मिली, लेकिन नैन उसको थप्पड़ मारती है और बोलती है कि मुझसे मिलकर खुश होने वाली बात क्या है, लेकिन ये सब बस नैन सोच रही होती है और रियलिटी में वो उससे बहुत ही प्यार से बात करती है। शायान लूजंग की कॉफ़ी में शुगर ऐड कर रही होती है, लेकिन नैन बताती है कि मिस्टर लू बिना शुगर की कॉफ़ी पीते हैं। और शायान बोलने लगती है कि ऐसा लग रहा है कि तुम दोनों एक दूसरे के काफ़ी क्लोज हो, लेकिन नैन कहती है कि लूजंग बस उसके फियांसे के अंकल हैं और वे बस उनकी असिस्टेंट है, इसीलिए बाकी एम्प्लॉयज़ की तरह उसे भी लूजंग के बारे में कुछ चीज़ें पता हैं, तो प्लीज़ आप हम दोनों को मिसअंडरस्टूड मत करना। और इसके बाद वहाँ से चली जाती है।
थोड़ी देर बाद शायान ऑफिस से बाहर आती है और नैन उसे ही देखे जा रही थी और इस चीज़ को उसकी फ्रेंड नोटिस करती है। जल्दी मिस्टर लू नैन को अपने ऑफिस में बुलाते हैं और उसकी फ्रेंड इस बात पर उसको टीज करने लगती है। जब नैन ऑफिस में आती है तो मिस्टर लू से पूछते हैं कि वे उनके और शायान के बारे में क्या सोचती है और नैन बोलती है कि सॉन्ग नियान ने बताया तो था कि शायान आपकी लवर है। और ये सुनकर मिस्टर लू बोलते हैं कि ये सच नहीं है, वे बस मेरी हाई स्कूल क्लासमेट है। नैन बोलती है कि ये चीज़ आप मुझे क्यों एक्सप्लेन कर रहे हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप दोनों के बीच में क्या चल रहा है। और ये चीज़ लूजंग को अच्छा नहीं लगता है और वह नैन को वहाँ से जाने के लिए बोलता है। और नैन कहने लगती है कि आप ही ने तो मुझे बुलाया था, लेकिन लूजंग गुस्से में उसको बाहर जाने के लिए बोलता है। बाद में जियांगलिन नैन के क्लोज आने की कोशिश करता है और उसे पिछली बार के लिए माफ़ी मांगता है कि उसने उसको मिसअंडरस्टूड कर लिया और आज रात वह उसके साथ स्पेंड करना चाहता था, लेकिन नैन मना कर देती है। नेक्स्ट डे नैन सॉन्ग नियान के कहने पर उसे एक फाइल देने के लिए आती है और कहती है कि सॉन्ग नियान अपने प्रोजेक्ट कॉपरेशन के लिए शायान को भेजने वाला है। अब लूजोंग को पता चल गया था कि जियांगलिन और नैन लिविंग में रह रहे हैं, इसीलिए उस बारे में पूछता है। लेकिन नैन कहती है कि क्या आपको इस बात पे फ़र्क पड़ रहा है, और लूजोंग उसे उल्टा सीधा बोलने लगता है। लेकिन नैन कहती है कि जियांगलिन और वे जल्दी शादी करने जा रहे हैं, इसीलिए वे दोनों अभी से एक दूसरे के साथ रहने की आदत डाल रहे हैं, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। और मिस्टर लू नैन पे गुस्सा करने लगते हैं और पूछते हैं कि क्या वे लास्ट नाइट जियांगलिन के साथ सो चुकी है, जिससे नैन कहती है कि अगर मैं आपके लव लाइफ में इंटरफेयर नहीं करती हूँ तो आप भी मेरी लाइफ में इंटरफेयर मत करो। लेकिन मिस्टर लू बोलते हैं कि मैं दोबारा तुमसे पूछ रहा हूँ कि क्या तुम जियांगलिन के साथ सो चुकी हो। और इसके बाद हम नैन को उसकी फ्रेंड लिली के साथ देखते हैं। लिली उसे टीज कर रही होती है कि क्या उसको जलन होती है जब वह शायान को मिस्टर लू के साथ देखती है। लेकिन नैन कहती है कि तुम्हें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, मेरे और मिस्टर लू के बीच में ऐसा कुछ नहीं है। नैन का कलीग दोबारा उसे मिस्टर लू को एक फाइल देने के लिए बोलता है और जब नैन ऑफिस में जाती है तो मिस्टर लू दोबारा उसे फोर्सली अपने क्लोज खींच लेते हैं, जिससे नैन गुस्सा करने लगती है और कहती है कि वह क्या कर रहे हैं। और मिस्टर लू कहते हैं कि आज मैं तुमको बताऊंगा कि मैं क्या करना चाहता हूँ, और उसे टेबल के अगेंस्ट पुश करते हैं। नैन कहती है कि उनकी लवर यहीं पे ऑफिस में है, फिर भी वह उसके साथ ये सब क्यों कर रहे हैं। और लूजंग बोलता है कि क्या तुमको जेलस फील हो रहा है, लेकिन नैन साफ इनकार कर देती है कि उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जिससे लूजंग उसको किस करने जाता है। लेकिन नैन अपने फेस को साइड कर लेती है, लेकिन फिर भी वह प्यार तो लूजंग से ही करती थी, इसीलिए खुद को ज़्यादा देर तक नहीं रोक पाती है। और इसके बाद लूजंग उसको किस करता है। हम देखते हैं कि नैन को काम करते हुए बहुत ही ज़्यादा टाइम हो जाता है। जब भी शायान उसे एक ऑडिट फाइल देती है और बताती है कि ये फाइल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसे आज ही रिव्यू करने को कहती है, और नैन ओवर टाइम के लिए रुक जाती है। शायान लूजंग के बारे में पूछती है कि वे कहाँ पर हैं और नैन बताती है कि मिस्टर लू अपने ऑफिस से चले गए हैं और वह उनकी असिस्टेंट है, तो उसका कोई भी राइट नहीं है कि वह अपने बॉस के प्राइवेट लाइफ में इंटरफेयर करे।
इसीलिए उसे मिस्टर लू के बारे में कोई आइडिया नहीं है कि वह कहाँ पर हैं। बेसिकली नैन को जेलस फील हो रहा था कि शायान लूजंग के बारे में क्यों पूछ रही है और शायान वहाँ से चली जाती है। हम देखते हैं कि नैन की तबीयत कुछ सही नहीं लग रही थी जब भी वे काम कर रही होती है। लूजंग उसको कॉल भी करता है लेकिन उसका ध्यान कॉल पे नहीं जाता है, जिससे लूजंग बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है कि नैन कॉल पिकअप क्यों नहीं कर रही है। और वह ऑफिस में आता है और देखता है कि नैन की तबीयत खराब हो गई है, इसीलिए उसे हॉस्पिटल चलने के लिए कहता है। इसके बाद उसे उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है और फाइनली अब नैन थोड़ी सी ठीक होती है और इसके बाद लूजंग उसके लिए कुछ खाने के लिए लाने के लिए चला जाता है। और नैन नोटिस करती है कि उसके पास लूजंग की बहुत बार कॉल आई है और ये देख के वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है कि लूजंग को उसकी इतनी ज़्यादा फिक्र है और अपनी मदर को याद करने लगती है और कहती है कि आज कोई पर्सन उसके पास है जो उसकी इतनी ज़्यादा केयर करता है, लेकिन उसे बुरा लगता है कि वे और लूजंग कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। जल्दी लूजंग उसके लिए खाना लेकर आता है और उसे रोते हुए देखकर पूछता है कि वे रो क्यों रही थी, लेकिन नैन उसको कुछ नहीं बताती है और लूजंग उसे खाना खिलाता है और उसका ध्यान रख रहा होता है। और दोबारा शायान को लेकर दोनों के बीच में आर्गूमेंट्स चलने लगते हैं। दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि जब भी वहाँ पर जियांगलिन आता है और उनकी बातें अधूरी रह जाती है और लूजंग गुस्से में वहाँ से चला जाता है। जियांगलिन उसका हाल चाल पूछता है और इसके बाद हम नैन को देखते हैं जो लूजंग के कॉल या मैसेज ना आने पर वह बहुत ज़्यादा पैनिक हो रही होती है। और दूसरे साइड लूजंग का भी यही हाल था, वे भी नैन के बारे में सोचे जा रहा था और उन दोनों को समझ में नहीं आ रहा होता है कि वे दोनों एक दूसरे के बारे में क्यों सोचे जा रहे हैं। और अब नैन से रुका नहीं जाता है और वह मिस्टर लू को मैसेज करती है कि जो वे उनके लिए खाना लेकर आए थे वे उसको खाना चाहती है और नैन के मैसेज को देखकर लूजंग के फेस पर स्माइल आ जाती है। बाद में शायान लूजंग को उनके ऑडिट रिव्यू के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करती है और लूजंग पूछता है कि तुम कल रात नैन से मेरे बारे में क्यों पूछ रही थी, तुम्हें क्या काम था। और शायान बोलने लगती है कि क्या वे पहले की तरह नहीं रह सकते हैं जैसे वे रहा करते थे, लेकिन मिस्टर लू बोलते हैं कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है और कहते हैं कि अगर आगे से मेरे बारे में पूछना हो तो बस ऑफिशियल वर्क से रिलेटेड ही पूछना। और ये सुन के शायान को बहुत ही बुरा लगता है और कहती है कि मैं आगे से तुमको डिस्टर्ब नहीं करूंगी। इसके बाद शायान नैन से मिलने के लिए हॉस्पिटल में आती है और बोलती है कि आज वे लूजंग से मिली थी और मुझे पता चला कि तुम हॉस्पिटल में हो। और ये सुन के नैन को अच्छा नहीं लगता है कि वे लूजंग से मिलकर आई है। यहाँ पर शायान को आइडिया लग गया था कि लूजंग और नैन के बीच में पक्का कुछ चल रहा है और इसीलिए शायान नैन से लूजंग के बारे में बात करने लगती है कि वे बीस सालों से एक दूसरे को जानते हैं लेकिन अब पहले की तरह सिचुएशन नहीं रही और बताती है कि सारा मेरा ही फॉल्ट था। और जानबूझकर नैन को बोलती है कि लूजंग बहुत ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट हैं और ऐसे आदमी के लिए औरतें उनके क्लोज जाने का मौका ढूंढती हैं। नैन तो उसकी बातों का मतलब समझ रही थी, इसलिए वह कहती है कि जो तुम मुझे बोल रही हो इससे बेटर तुम्हें सारा फोकस मिस्टर लू के दिल को जीतने में लगाना चाहिए। और जब भी वहाँ पे जियांगलिन आता है और बताता है कि उनके शादी से पहले जल्दी उनके फैमिली में एंसेस्टर वर्शिप होने वाला है, जिससे दोनों फैमिली फॉर्मली एक दूसरे से मिलेंगे। और बाहर से लूजंग ये सारी बातें सुन लेता है और उसे नैन पे गुस्सा आता है कि वे अभी भी जियांगलिन से शादी करना चाहती है। और नैन वहाँ पे लूजंग को जाते हुए देख लेती है और वह सोचने लगती है कि उसे बुरा क्यों लग रहा है। जियांगलिन बोलता है कि तुम फाइनली मेरे घर आ चुकी हो और आंटी मरने से पहले अपना कुछ सामान छोड़कर गई थी, तो तुम उनको भी लेकर आ सकती हो, लेकिन नैन मना कर देती है। और जियांगलिन बात को पलटने के लिए बोलने लगता है कि वे जल्दी हस्बैंड वाइफ बनने वाले हैं, इसीलिए मैं बस बोल रहा था। लेकिन नैन को तो उसका असलियत अच्छी तरीके से पता था। जियांगलिन जैसे ही जाता है लूजंग गुस्से में आकर नैन को किस करने लगता है और नैन उसे खुद से छुड़ाती है। और जब भी उसके पास जियांगलिन की कॉल आती है और वह उसको मेडिसिन देना भूल गया था, लेकिन नैन कहती है कि वह नर्स से मंगवा लेगी। और नैन कॉल पर थी फिर भी लूजंग उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है। जब भी जियांगलिन बोलता है कि next week Lu family ancestor worship करने जा रही है तो क्या वह तब तक हॉस्पिटल से डिस्चार्ज ले सकती है। और ये सुनकर लूजंग को और ज़्यादा गुस्सा आता है और वह उसके हाथ से सेलफोन को छीन कर फेंक देता है और बोलने लगता है कि क्या तुम सही में जियांगलिन के साथ एंसेस्टर वर्शिप के लिए जाने वाली हो और तुम सही में खुद को लू फैमिली के ग्रैंडसन की डॉटर इन लॉ कंसिडर करने लगी हो। और कहता है कि अगर तुमने जियांगलिन से शादी करने का मन बना लिया है तो फिर मेरे साथ क्लोज आने की कोशिश क्यों कर रही हो। और गुस्से में बोलने लगता है कि तुम कैसी औरत हो, पहले तुम मुझसे मैसेज करके मेरे साथ फ्लर्ट कर रही थी और आज तुम किसी और से शादी करने जा रही हो। और कहने लगता है कि जब तुम जियांगलिन से शादी कर लोगी तो क्या फिर भी तुम मेरे साथ सारी चीज़ें कंटिन्यू रखोगी। इस वक्त उसे नैन पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है। नैन कहती है कि मैं ऐसी औरत हूँ, मैं शादी के बाद भी तुम्हारे साथ सब कुछ कंटिन्यू कर सकती हूँ और मैंने तुम्हारे साथ सेक्स बस जियांगलिन से रिवेंज लेने के लिए किया था और अब मेरे और जियांगलिन का हिसाब बराबर हो गया है, इसीलिए अब मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। और कहती है कि आपको भी पता है कि हम एक दूसरे की लाइफ में बस खेलने की चीज़ हैं और बोलती है कि आपकी लाइफ में आपकी लवर शायान आ चुकी है तो आप मुझे परेशान क्यों कर रहे हो। और कहती है कि मैंने पहले ही बोला था कि हम दोनों के बीच में बस एक एडल्ट वाला गेम चल रहा है, लेकिन फिर भी आपको समझ में नहीं आता है और आप इतना भी हैंडल नहीं कर पा रहे हो। और नैन के मुंह से ये सब सुनकर लूजंग को बहुत ही बुरा लगता है और कहता है कि ये सब तुम्हारे लिए बस गेम था और स्ट्रेस में दोबारा आके स्मोक करने लगता है। और नैन मन में सोच रही होती है कि शायद उसने अपनी बातों से लूजंग को कुछ ज़्यादा ही हर्ट कर दिया और वे ना चाहकर भी उसे ये सब करना पड़ रहा था ताकि लूजंग उसे नफरत करे, क्योंकि उसकी माँ ने मरते हुए उसे प्रॉमिस लिया था कि उसे जियांगलिन से शादी करनी है। लेकिन नैन को खुद ही उम्मीद नहीं थी कि उसे लूजंग से इतना ज़्यादा प्यार हो जाएगा और वह उसके बिना रह नहीं पाएगी। लेकिन मैं लियांग जिन से शादी करना चाहती थी ताकि उसकी माँ की आत्मा को शांति मिले, इसीलिए वे जानबूझकर लूजंग से बोलने लगती है कि अब आपने मेरे ट्रू फेस को देख लिया और मैंने आपको let down किया है, लेकिन मैं ऐसी ही हूँ, मुझे अपनी लाइफ में बस इंजॉयमेंट चाहिए, इसीलिए मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि आप अभी से खुद को मुझसे दूर कर लो। और लूजंग गुस्से में हाँ बोलता है और नैन सोचती है कि वे जितनी जल्दी लूजंग से दूर होगी उतना ही लूजंग के लिए अच्छा होगा और ये भी हो सकता है कि लूजंग और शायान फिर से एक हो जाएं। और बोलती है कि जियांगलिन से शादी होने के बाद मैं आपको फैमिली मेम्बर ही कंसिडर करूंगी और जानबूझकर उसे अंकल बुलाती है और कहती है कि I hope आगे आप मेरा ध्यान रखेंगे। मतलब वे लूजंग के नज़रों में खुद को बुरी तरीके से गिराने के लिए भी तैयार थी। और वे बोलने लगती है कि क्या आप शायान से मिले थे और कहती है कि मैं नहीं चाहती हूँ कि आपके और शायान के बीच में मैं कभी भी आऊँ।
और यहाँ उनके रिलेशनशिप को ख़त्म करने को बोलती है। और लूजंग कहता है कि तुम्हारे कहने पर हमारा रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हो जाएगा क्योंकि तुम इसको ख़त्म करने के लिए क्वालिफाइड नहीं हो, और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। नैन की बातों से लूजंग का दिल बुरी तरीके से टूट गया होता है, इसीलिए वह गुस्से में ड्रिंक कर रहा होता है। और सॉन्ग नियान पूछता है कि उसको आज क्या हुआ है और दोबारा शायान की बातें लेकर आता है कि उसके आने पर स्कूल टाइम की सारी यादें ताज़ा हो गई हैं और उसका मजाक बनाने लगता है कि तुम्हें शायान ने डंप कर दिया था, सही में बहुत ही पेनफुल सिचुएशन था। लूजंग बोला पेनफुल तो है लेकिन शायान की वजह से नहीं, क्योंकि मेरा शायान से कोई भी लेना देना नहीं है। जल्द ही लूजंग के पास उसके फादर की कॉल आती है कि लू फैमिली में एंसेस्टर वर्शिप होने वाला है और उसे बुला रहे होते हैं, लेकिन लूजंग बहुत ही गुस्से में था और वह आने से मना कर देता है। बाद में नैन अपनी बेस्ट फ्रेंड से बताती है कि उसने लूजंग के साथ सब कुछ खत्म कर दिया है और उसकी बेस्ट फ्रेंड को पता था कि उसे अभी बहुत ही हर्ट हो रहा होगा क्योंकि नैन लूजंग को बहुत ही पसंद करती थी। दूसरी साइड लूजंग ड्रिंक पर ड्रिंक पिए जा रहा था और वह सोच रहा होता है कि नैन तुम सब कुछ नाटक कर रही थी, क्या तुम्हारे आंसू झूठे थे? और वह सोचता है कि अगर तुम मेरे साथ प्ले कर रही थी तो मैं भी ऐसा ही करूंगा, और वह एंसेस्टर वर्शिप में जाने के लिए तैयार था। बाद में जियांगलिन नैन को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करके घर लाता है और ग्रैंडपा गुस्सा कर रहे होते हैं कि उन्होंने लूजोंग को एंसेस्टर वर्शिप में बुलाया था लेकिन उसने मना कर दिया, जबकि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। जियांगलिन कहता है कि शायद अंकल बिजी होंगे, लेकिन लूजोंग के फादर अभी भी गुस्से में थे। और जब भी वहाँ पे लूजोंग आता है और बोलता है कि किसने कहा कि मैं नहीं आने वाला हूँ, और नैन लूजंग को देख के शॉक थी। ग्रैंडपा जा ही रहे होते हैं कि गलती से उनसे ग्लास नीचे गिर जाता है और ग्लास का टुकड़ा नैन के पैरों में लग जाता है, जिससे उसे ब्लीडिंग होने लगती है। और लूजोंग जियांगलिन से बोलता है कि क्या तुमको दिखाई नहीं दे रहा है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड के पैर में चोट लगी हुई है? और जियांगलिन हैरान होकर नैन के ब्लड को बहने से रोकता है और लूजोंग सर्वेंट से बोलकर मेडिसिन किट लाने को कहता है, लेकिन नैन कहती है वे ठीक है। जियांगलिन लूजोंग से बोलता है कि आपको नैन की फिक्र कब से होने लगी, और लूजोंग बोलता है कि नैन मेरी तीन सालों से असिस्टेंट है, तो क्या एक बॉस अपने सबऑर्डिनेट के बारे में नहीं सोच सकता है? और ये चीज़ लूजोंग के फादर को भी थोड़ी सी अजीब लगती है क्योंकि उन्होंने कभी भी लूजोंग को किसी की इतनी फिक्र करते हुए नहीं देखा था। और इसके बाद ग्रैंडपा के बोलने पर नैन उनके पास आती है और यहाँ पे ग्रैंडपा को कहीं ना कहीं अंदाजा लग गया था कि पक्का लूजोंग और नैन के बीच में कुछ चल रहा है, और ये चीज नैन को सोच में डाल देती है। थोड़ी देर में ही लूजोंग उसे कॉल करता है और कहता है उसे मेडिसिन अप्लाई करनी है, और नैन सोच रही होती है कि लूजोंग अभी भी उसी की चिंता कर रहे हैं और वे कैसे भी करके उनसे दूरी बनाना चाहती थी, इसीलिए वे कहती है कि वे ठीक है। और इसके बाद नैन अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ ड्रिंक कर रही होती है और उसकी बेस्ट फ्रेंड पूछती है कि क्या वह सही में लूजोंग को पसंद करती है, लेकिन नैन कहती है कि अब उसके और लूजंग के बीच में सब कुछ खत्म हो गया है। लेकिन उसकी बेस्ट फ्रेंड बताती है कि ऐसे वे खुद को दिक्कत देने वाली है, लेकिन नैन कहती है कि वे अपनी वजह से लूजंग के लिए प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करना चाहती है और उन दोनों का अलग होना ही ठीक है। लेकिन नैन लूजंग की वजह से बहुत ही दुखी थी और वे उस वजह से बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है और वहीं पर नशे में सो जाती है। जब भी लूजंग की कॉल आती है और नैन की बेस्ट फ्रेंड बताती है कि नैन अभी बहुत ही ड्रंक है, तो क्या वे उसको यहाँ से ले जा सकते हैं। जब मिस्टर लू उसको लेने के लिए आते हैं तो वे नशे में बोल रही होती है कि मॉम मुझको माफ़ कर देना, मैं आपकी सारी बातें मानूंगी और जियांगलिन से शादी करके आपकी आखिरी विशेष को पूरा करूंगी। यहाँ लूजोंग उसकी बातें पूरी तरीके से समझ नहीं पाता है, लेकिन उसे इतना तो पता चल गया था कि जियांगलिन को पसंद नहीं करती है और बोलता है कि क्या तुम उस रात उसी रीजन से रो रही थी क्योंकि तुम मुझको पसंद करती हो। लेकिन नैन कहती है कि मैं आपको पसंद नहीं करती हूँ, जिससे लूजोंग कहता है कि तुम मुझको पसंद क्यों नहीं करती हो। और नैन नशे में बोलने लगती है कि आप किसी और को पसंद करते हैं लेकिन मुझे नहीं। लेकिन लूजोंग कहता है कि तुमसे किसने कह दिया कि मैं किसी और को पसंद करता हूँ, और उसे फोर्सली किस करता है और कहता है कि अगर तुम मुझको पसंद नहीं करती हो तो तुम मेरे साथ यहाँ पे क्या कर रही हो। और नैन कहने लगती है कि आप यहाँ से जा सकते हैं, लेकिन लूजोंग उसको दोबारा किस करता है। और जब नैन की आंखें खुलती है तो वह नोटिस करती है कि उसने नशे में लूजोंग के साथ नाइट स्पेंड किया है और उसे बहुत ही एम्बेरस फील होता है। और जब भी वहाँ पे मिस्टर लू आते हैं उन्हें देख के वे सोने का नाटक करने लगती है, लेकिन लूजोंग बोलता है कि तुम सोने का नाटक बंद करो और ब्रेकफास्ट कर लो। और वह बताता है कि तुम्हें याद भी नहीं है कि हमारे बीच में क्या हुआ था, और बोलता है कि वह उसकी बेस्ट फ्रेंड के कहने पर उसको पिकअप करने के लिए आया था। नैन कहती है कि हमारे बीच में सब कुछ खत्म हो गया है और आपको मेरे साथ अच्छा बनने की जरूरत नहीं है। जिससे लूजोंग कहता है कि फिर तुमने लास्ट टाइम मुझे रोका क्यों नहीं जब हमारे बीच में सब कुछ हो रहा था। और नैन बोलने लगती है कि सारी गलती आपकी है, आपने नशे में मेरा फ़ायदा उठाया और मुझे सीड्यूस किया। लेकिन लूजोंग उसके मार्क को दिखाकर बोलने लगता है कि सीड्यूस तो मुझे तुम कर रही थी। और नैन कहती है कि अब हमारे बीच में कुछ भी नहीं है और जो भी कल रात हुआ वे लास्ट था और आगे से हमारे बीच में ऐसा कुछ नहीं होगा और अब हमारा रिलेशनशिप बस सुपीरियर और सबऑर्डिनेट का ही रहेगा। लेकिन मिस्टर लू बोलते हैं कि जब तुम जियांगलिन को पसंद नहीं करती हो तो तुम उससे शादी क्यों कर रही हो। लेकिन नैन कहती है मुझे समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हैं और रात में आपने मेरे मुंह से ऐसा क्या सुन लिया। और कहती है कि ये मेरे और जियांगलिन के बीच की बात है और मुझे पसंद नहीं कि कोई बाहर वाला हमारे बीच में इंटरफेयर करे। और लूजोंग को समझ में नहीं आता है कि वे नैन के किस बात पर बिलीव करें, क्योंकि नशे में वह कुछ और बोल रही थी और अभी कुछ और बोल रही है। बाद में दोनों एक साथ ऑफिस में आते हैं और लिली नैन से बोलने लगती है कि कल तुम दोनों ऑफिस नहीं आए थे, क्या तुम मिस्टर लू के साथ डेट पर गई थी? लेकिन नैन कहती है ये सब सच नहीं है और वैसे भी मिस्टर लू शायद शायान को डेट कर रहे हैं। लेकिन लिली को तो आइडिया लग गया था कि दोनों के बीच में पक्का कुछ चल रहा है। बाद में नैन अपने काम को दिखा रही होती है, लेकिन अभी भी प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ था और नैन कहती है वह हॉस्पिटलाइज थी इसीलिए अपना काम कंप्लीट नहीं कर पाई, इसीलिए वह ओवर टाइम करके आज अपने काम को कंप्लीट कर लेगी। लेकिन मिस्टर लू को पता था कि नैन को कोल्ड है, इसीलिए उसे ओवर टाइम करने से मना करते हैं। लेकिन नैन कहती है उन्हें उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है और वे शायान के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन मिस्टर लू बोलते हैं कि वे अपनी असिस्टेंट की फिक्र कर रहे हैं क्योंकि वे नहीं चाहते हैं कि उनकी असिस्टेंट ज़्यादा ड्रिंक करने की वजह से उनके काम को ख़राब कर दे। लेकिन नैन कहती है आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना काम टाइम पर कंप्लीट कर लूँगी। लूसन को समझ में नहीं आ रहा होता है कि नैन उनके साथ ऐसा बिहेव क्यों करती है, फिर भी उन्हें उसकी इतनी ज़्यादा फिक्र होती है। जब नैन रात में अपने ऑफिस में जाती है तो देखती है कोई पर्सन पहले से ही वहाँ पर मौजूद है और वह कुछ ढूंढ रही होती है। और जब वह पर्सन देखती है कि नैन उसकी तरफ आ रही है तो वह उसके सर पे हिट करके उसे कंपनी के स्टोरेज रूम में लॉक कर देती है। और नैन जब होश में आती है तो वह देखती है कि कोल्ड स्टोरेज रूम में लॉक्ड है और वह घबरा जाती है और हेल्प के लिए पुकारने लगती है, लेकिन कोई भी नहीं आता है। दूसरी साइड लूजोंग बहुत ही टाइम से नैन का कॉल ट्राई कर रहा होता है, लेकिन वह पिकअप नहीं कर रही होती है, इसीलिए वह परेशान हो जाता है। इधर नैन को बहुत ही ठंड लगने लगती है और वह सोचने लगती है कि वह इतनी जल्दी नहीं मर सकती है और उसे लूजंग की याद आने लगती है कि कैसे पिछली बार उन्होंने उसकी हेल्प की थी। और जब ही लूजंग ऑफिस में आता है और वह देखता है कि नैन का फ़ोन वहीं पे पड़ा हुआ है और जब भी उसे नैन की आवाज़ आती है और वह भाग के स्टोरेज रूम में जाता है और नैन को उठाकर वहां से ले जाने लगता है। जब भी नैन बोलती है कि मुझे लगा नहीं था कि आप मुझे बचाने के लिए आओगे। और हम देखते हैं कि हॉस्पिटल में भी नैन बेहोशी में लूजंग का ही नाम पुकार रही होती है और जियांगलिन को गुस्सा आता है कि वह उसके पास है, फिर भी वह उसके सामने किसी और आदमी का नाम ले रही है। लेकिन नैन उस पर गुस्सा करने लगती है कि लूजंग ने आज उसकी जान बचाई और उसे हॉस्पिटल लेकर आया था, लेकिन तुम बिल्कुल भी ग्रेटफुल नजर नहीं आ रहे हो। लेकिन जियांगलिन कहता है कि उसे बस अच्छा नहीं लग रहा था कि वह बेहोशी में किसी और आदमी का नाम ले रही थी, इसीलिए उसे गुस्सा आ गया और वह नैन से माफ़ी मांगता है। जल्दी गुस्से में नैन की स्टेप सिस्टर आती है और जियांगलिन से बोलती है कि वे प्रेग्नेंट है, इसीलिए वे जल्द से जल्द नैन से अपने मैरिज को कैंसिल कर दे। लेकिन जियांगलिन ये जानकर बिल्कुल भी हैप्पी नहीं था। और यहाँ एक फ्लैशबैक देखते हैं जहाँ नैन की मदर को लगता है कि जियांगलिन ने उनकी जान बचाई क्योंकि वे उन्हें हॉस्पिटल लेकर आया था। उन्हें लगता है कि जियांगलिन एक अच्छा लड़का है, इसीलिए वे नैन की शादी जियांगलिन से करना चाहती थी। और वे जियांगलिन से बताती हैं कि जब वे नैन से शादी कर लेगा तो ऑटोमेटिकली उनकी प्रॉपर्टी उसके नाम हो जाएगा। और अब जियांगलिन को कैसे भी करके नैन से शादी करनी थी ताकि नैन की मदर की प्रॉपर्टी उसके नाम हो जाए। नेक्स्ट डे जब लूजंग ऑफिस आता है तो नैन उसकी जान बचाने के लिए उसको thank you बोलती है। और अब प्रोजेक्ट का प्लान रात में चोरी हो गया था, इसीलिए नैन न्यू प्रोजेक्ट प्लान बना रही होती है। लेकिन लूजंग कहता है कि वह इस मामले में इन्वेस्टिगेशन करेगा और उसे काम करने से मना करता है क्योंकि अभी नैन की तबीयत ठीक नहीं हुई थी। लेकिन नैन कहती है कि उसने किसी को रात में ऑफिस में देखा था। जल्दी वहाँ पर शायान आती है और नैन की तबीयत के बारे में पूछती है और नैन बताती है कि वे ठीक है। अब शायान को टेंशन हो रही थी कि प्लान चोरी हो गई है और अब उन्हें डिनर मीटिंग में भी जाना था और वह नैन को भी इनवाइट करती है, लेकिन नैन मना कर देती है। लेकिन लूजंग बोलता है कि बिजनेस से रिलेटेड है तो उसे चलना चाहिए। डिनर पर क्लाइंट नैन को ड्रिंक करने के लिए बोलता है, लेकिन लूजंग नैन को मना करके खुद ही उसके प्लेस पर ड्रिंक करता है और इस चीज़ से शोंगनियान भी शॉक्ड हो जाता है और उसे शक होता है कि कहीं दोनों के बीच में कुछ चल तो नहीं रहा है। और शायान बोलने लगती है कि क्या बात है, तुम अपने सबॉर्डिनेट के लिए ड्रिंक भी पी रहे हो, आखिरकार तुम्हारे असिस्टेंट से तुम्हारा क्या रिलेशनशिप है। लूजंग सच तो नहीं बता सकता था, इसीलिए वे बोलता है कि मैं इसका बॉस हूँ तो मुझे अपने सबॉर्डिनेट के हेल्थ के बारे में सोचना चाहिए। और ये चीज़ नैन को अच्छी नहीं लगती है क्योंकि वे सुनना चाहती थी कि लूजंग बताए कि नैन उसके लिए कितनी ज़्यादा मैटर करती है। और फिर वे सोचती है कि मैं ये सब एक्सपेक्ट ही क्यों कर रही हूँ। और सॉन्ग नियान भी बोलने लगता है कि नैन लूजंग के साथ बहुत ही टाइम से है और नैन से बोलता है कि नैन तुम्हारी जल्दी वेडिंग होने वाली है, इसीलिए मुझे बुलाना मत भूलना। और वेडिंग का नाम सुनकर लूजंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। शायान लूजंग से कहती है कि तुम स्कूल टाइम में तो इतने काइंड नहीं थे, और इस बात पे नैन को जलन होती है कि शायान और लूजंग स्कूल टाइम से साथ में है।
और सॉन्ग नियान भी शायन से बोलने लगता है कि वैसे लूजंग तुम्हारे पीछे लट्टू था और हमेशा तुम्हारे साथ ही टाइम स्पेंड करता था। लूजंग सॉन्ग नियान को स्कूल की बातें बंद करने को बोलता है और नैन बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है क्योंकि उसे ये सब सुनकर बहुत ही जलन हो रही थी, इसीलिए वह कहती है कि बेचारी है, उसका फियांसे उसको पिकअप करने के लिए आ रहा है। और लूजंग सोच रहा होता है कि जब नैन ने फियांसे वर्ड यूज़ किया तो उसे इतना अनकंफर्टेबल फील क्यों हो रहा है। यहाँ दोनों को देखकर साफ पता चल रहा था कि दोनों एक दूसरे से बहुत ही प्यार करते हैं, लेकिन वे दोनों ही एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे। रास्ते में जाते हुए नैन लूजंग के बारे में सोच रही होती है और जब भी वहाँ पे लूजंग आता है और कहता है कि जियांगलिन तुम्हें पिकअप करने के लिए नहीं आया है तो मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा, लेकिन नैन कहती है कि आपको शायान को ड्रॉप करना चाहिए, आप इतनी जल्दी यहाँ पे कैसे आ गए। लूजंग बोलता है कि क्यों, मैं तुमको ड्रॉप नहीं कर सकता हूँ। और नैन कार में बैठने लगती है, लेकिन लूजंग उसको अपने क्लोज खींच लेता है और बोलता है कि यहाँ तुम मेरे साइड में ना बैठकर बैक सीट पर बैठने जा रही हो, लेकिन ये सब चीज़ें तुम तब क्यों नहीं सोचती हो जब तुम मेरे साथ बेड में होती हो। और आज रात वह उसको अपने प्लेस पर आने के लिए बोलता है, लेकिन नैन जानबूझकर बोलती है कि वह आज जियांगलिन के अपार्टमेंट में जाने वाली है और वह उसके साथ ही नाइट स्पेंड करेगी। और ये सुनकर लूजंग बोलता है कि तुम हिम्मत मत करना ऐसे करने की, लेकिन नैन उसे टीज करके वहां से चली जाती है। और लूजंग को आइडिया लग गया था कि वह उसके और शायान के रिलेशनशिप के बारे में सोच के नैन ऐसे स्ट्रेंज बिहेव कर रही है। और दूसरी साइड नैन सोच रही होती है कि लूजंग भी बस उसके साथ ये सब फन के लिए ही कर रहा है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता है कि लूजंग के लिए उनका रिलेशनशिप एक गेम है, फिर भी वह उसको एंड क्यों नहीं कर रहा है। और यहाँ नैन और लूजंग दोनों ही एक दूसरे के फीलिंग्स को लेकर कंफ्यूज थे। हम देखते हैं कि जो लड़की रात में फाइल चुरा रही होती है वह नैन को देखकर उस पर गर्म पानी फेंकने के लिए जाती है, लेकिन जब भी बीच में लूजंग आ जाता है और वह लड़की बोलने लगती है कि गलती से उससे पानी गिर गया, लेकिन लूजंग उस पर गुस्सा करने लगता है और उसकी सैलरी को भी डिडक्ट कर देता है। और इस बात पे उस लड़की को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। बाद में नैन पूछती है कि आप कहीं बंद तो नहीं हुए हैं, लेकिन लूजंग बोलता है कि वे ठीक है। नैन कहती है कि वह उनके कोट को वॉश करके बाद में दे देगी, लेकिन लूजंग कहता है कि अगर जियांगलिन ने उसके पास किसी और आदमी का कोट देख लिया तो वह क्या सोचेगा। और नैन गुस्से में उस कोट को वहीं पर रख देती है। लूजंग उसे अनबटन करने में हेल्प मांगता है और नैन अनबटन भी करने लगती है और फिर वे बोलती है कि शायद हमें डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए। और लूजंग कहता है कि हमारे बीच में तुम कैसा डिस्टेंस मेंटेन करना चाहती हो। और उसे किस करने जा ही रहा होता है कि जब भी उसके पास शायन की कॉल आती है और वे बताती है कि कल ऑक्शन होने वाला है और लूजंग कहता है कि तुम डिटेल्स चेक करने के लिए ऑफिस आ सकती हो। और ये सुनकर फिर से नैन को जलन होती है। थोड़ी देर बाद नैन कहती है कि जिस लड़की ने उस पर पानी फेंकने की कोशिश की थी उसे उस पर शक हो रहा है और लूजंग बोलता है कि वह ऑक्शन के बाद इस मैटर को डील करेगा। नैन कहती है कि आपको उस पर डाउट था तो आपने उसको फायर क्यों नहीं किया, जिससे लूजंग बताता है क्योंकि वे उसके बिजनेस राइवल चैंग की कजन है। और ये सुनकर नैन भी हैरान थी। नैन अब शायवान की वजह से लूजंग से दूरी बनाना चाहती थी, इसीलिए वे बोलती है कि आगे से वे ब्रांच ऑफिस के काम में इन्वॉल्व नहीं होगी क्योंकि अब शायान भी आने वाली है। लेकिन लूजंग बोलता है कि ये तो तुम्हारा बहाना है, सच तो ये है कि तुम एक मंथ बाद जियांगलिन से शादी करने वाली हो।
और नैन हाँ बोलती है। इसके बाद वह जानबूझकर लूजंग को टीज करती है और बोलती है कि आप मेरे और जियांग लिन के लिए होटल रूम बुक कर देना, और वहाँ से चली जाती है। और ये सुनकर लुजैंग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और जब नैन ऑफिस से बाहर आती है तो शायान को आते हुए देखती है और उसे फिर से जेलिस फील होता है। नेक्स्ट डे लूजंग और नैन ऑक्शन में जाते हैं और वे प्रोजेक्ट लूजंग को मिल जाती है, जिससे चैंग बहुत ही नाखुश था। और लूजंग को पता था कि चैंग ने अपने कज़न के साथ मिलकर उसके साथ ट्रिक प्ले किया था, लेकिन फिर भी वे प्रोजेक्ट उनको मिलता है। बाद में लूजंग नैन को thank you बोलता है कि उसके अच्छे बिजनेस प्लान की वजह से उन्हें प्रोजेक्ट मिल गया और उसे होटल रूम में जाकर रेस्ट करने के लिए बोलता है, क्योंकि प्रोजेक्ट की वजह से वो रेस्ट भी नहीं कर पाई थी। नैन भी उसे चलने के लिए बोलती है, लेकिन वह बोलता है कि उसको कुछ काम है और उसको बोलता है कि तुमने प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा मेहनत की थी और तुम रेस्ट भी नहीं कर पाई हो, इसलिए उसको वहाँ से भेज देता है। शाम को जब नैन कुछ सामान लेकर आ रही होती है तो वह देखती है कि लुजैंग अभी भी शायान के साथ हैं और उसे लगता है कि आज वे पूरे दिन उसके साथ डेट पर थे, जब भी उन्होंने जानबूझकर उसे होटल में भेजा था। और वह सोचती है कि लुजंग वैसे आपने बोला था कि मैं आपको अपने प्लेजर के लिए यूज़ करती हूँ, और उसे उन दोनों को क्लोज देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वहाँ से चली जाती है। लेकिन जब शायान लुजंग को हक कर रही होती है तो लुजंग उसे अपने आप से अलग कर देता है और शायान बोलने लगती है कि मैं दोबारा तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में आना चाहती हूँ जैसे हम पहले थे, और बोलती है कि मुझे पता है कि सब मेरा फॉल्ट था, मैं तुम्हें छोड़कर अब्रॉड चली गई थी। लेकिन लुजंग बोलता है कि वे सारी पास्ट की बातें थी और अब हम एक दूसरे के लिए सुटेबल नहीं हैं, जिससे शायान बोलने लगती है कि अगर मैं तुम्हारे लिए सुटेबल नहीं हूँ तो कौन है, क्या नैन तुम्हारे लिए सुटेबल है? और वह गुस्से में बोलने लगती है कि साफ दिखता है कि तुम उसको पसंद करते हो, लेकिन तुम कैसे भूल गए कि वह तुम्हारे नेफ्यू की फियांसे है और तुम दोनों कभी भी एक नहीं हो सकते हो, फिर भी तुम नैन को पसंद करते हो। लूजंग सोच रहा होता है कि शायान सही बोल रही है, लेकिन वह नैन को ही पसंद क्यों करता है, वह हमेशा उसी के बारे में क्यों सोचता है। लेकिन फिर वह शायान से बोलता है कि ये मेरे और नैन के बीच की बात है, तुम्हें इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं है, और कहता है कि जैसे तुमने आज हरकत की वैसे तुम दोबारा करोगे तो मैं खुद ही तुम्हारे लिए अब्रॉड टिकट बुक करा दूंगा। नेक्स्ट डे नैन अपने बिजनेस ट्रिप से घर आ रही थी और अभी भी वे एयरपोर्ट पे लूजंग का वेट कर रही होती है, लेकिन फिर उसे लगता है कि शायद लूजंग शायन के साथ कुछ और दिन टाइम स्पेंड करना चाह रहे होंगे जब भी वे आ नहीं रहे हैं। लेकिन जब भी वहाँ पे लूजंग आता है और नैन पूछती है कि शायन कहाँ है, जिससे लूजंग कहता है कि मैंने रात में ही शायन को घर भेज दिया था। लेकिन नैन गलती से बोलने जा ही रही होती है कि उसने कल रात उनको शायन को गले लगाते हुए देखा था, लेकिन वह इस बारे में कुछ नहीं बोलती है। लूजंग कहता है कि तुम अचानक से शायन के बारे में क्यों पूछ रही थी, और नैन बोलती है कि शायन शायद आपकी एक्स या पता नहीं आपकी पार्टनर है, इसीलिए मैं शायन को लेकर थोड़ी सी कंसर्न हूँ। और लूजंग उसे टीज करने के लिए बोलता है कि हाँ मैं शायन की केयर करता हूँ, जब भी मैंने लास्ट टाइम उसे डिनर पर इन्वाइट किया था। और नैन भी बोलने लगती है कि वे भी जल्दी जियांगलिन के अपार्टमेंट में जाने वाली है और गुस्से में वहाँ से चली जाती है। इधर जियांगलिन नैन की स्टेप सिस्टर से उसके प्रेगनेंसी के बारे में बात कर रहा होता है और जब भी नैन आती है उन दोनों की बातें सुन लेती है। और जब भी जियांगलिन देखता है कि नैन आ चुकी है और वह घबरा के पूछता है कि तुम कब आई, नैन बोलने लगती है कि मेरा बिजनेस ट्रिप खत्म हो गया है, इसीलिए मैं वापस आ चुकी हूँ, क्या मुझे वापस नहीं आना चाहिए था? जियांगलिन तो बहुत ज़्यादा घबरा गया होता है और नैन उसकी घबराहट को नोटिस भी कर रही होती है क्योंकि उसे जियांगलिन की रियलिटी पहले से ही पता थी। बाद में नैन सोच रही होती है कि कैसे बचपन में उसकी स्टेप सिस्टर अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर उसकी मदर के बारे में उल्टा सीधा बोला करते थे और उसका मजाक बनाया करते थे क्योंकि वे एक एलिजिटिमेट चाइल्ड थी। और अब उसे पता था कि अगर जियांगलिन और उसकी स्टेप सिस्टर का बच्चा होगा तो वे भी एलिजिटिमेट कहलाएगा और उसके लिए अच्छा नहीं है। और नैन नहीं चाहती थी कि जैसे बचपन में क्रिटिसिज्म वे सहती हुई आ रही थी वे सेम चीज़ उसकी स्टेप सिस्टर का चाइल्ड भी एक्सपीरियंस करे। मतलब उसकी स्टेप सिस्टर उसके साथ इतना बुरा करती है लेकिन फिर भी वह उसके चाइल्ड के बारे में सोच रही थी। और वे बहुत ज़्यादा ड्रिंक करके लूजंग के पास आती है और उसे गले लगाने के लिए बोलती है और इसके बाद उसे किस करने लगती है और इसके बाद दोनों इंटीमेट होते हैं। जब नैन की आंखें खुलती है तो वह चुपके से वहाँ से जाने लगती है, लेकिन लूजंग उसको रोकता है और बोलता है कि तुम फिर से भागने की कोशिश कर रही हो। लेकिन नैन बोलती है कि उसे काम पर जाना है, लेकिन लूजंग कहता है कि हमेशा तुम्हारी मर्जी नहीं चलेगी, तुम अपनी मर्जी से मेरे प्लेस पर आ जा नहीं सकती हो। और उसे अपने पास सुला लेता है। लेकिन अभी भी नैन को बचपन वाली चीज़ें हॉन्ट कर रही थी और वह डर के उठ जाती है। लूजंग को लगता है कि शायद वह उस रात के इंसिडेंट की वजह से डर चुकी है जब किसी ने उस पर हमला किया था, इसीलिए उसे सोने के लिए बोलता है और कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट डे लूजंग पूछता है कि तुम जियांगलिन के साथ रहती हो तो उसने कुछ कहा नहीं जब तुम इतनी रात को मेरे प्लेस पर आई थी, जिससे नैन कहती है कि उसे मेरे से कोई भी मतलब नहीं है। लूजंग बोलता है क्या तुम उस पर ब्लेम लगा रही हो कि वह तुम्हारी केयर नहीं करता है, लेकिन नैन कहती है कि वह मेरा केयर करना डिजर्व नहीं करता है और बोलती है कि लास्ट नाइट उसका मूड अच्छा नहीं था इसीलिए वह उनके पास आई थी, इसीलिए उन्हें उस बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। और ये चीज़ें लूजंग को अच्छी नहीं लगती है और कहता है कि हाँ मुझे पता है इन चीज़ों में तुम बहुत ज़्यादा अच्छी हो। जल्द ही नैन के पास ग्रैंडपा की कॉल आती है और वे उसे डिनर पे इनवाइट करते हैं क्योंकि उन्हें मैरिज से रिलेटेड डिस्कशन करनी थी। कॉल कट होने के बाद नैन लूजंग से कहती है कि आपने सुन लिया कि मैं आपके नेफ्यू से शादी करने जा रही हूँ और बोलती है कि शायन एक अच्छी लड़की है तो आपको उसके पास जाना चाहिए और आपको मेरे साथ खेलना बंद करना चाहिए। और लूजंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन नैन तो सब कुछ जानबूझकर बोल रही थी ताकि लूजंग उससे खुद ही अलग हो जाए। बाद में लूजंग ऑफिस में अनाउंसमेंट करता है कि नैन के आइडियाज़ की वजह से उनका प्रोजेक्ट सिलेक्ट हो गया है और उस लड़की को ये सुन के बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। लेकिन लूजंग कहता है कि वह नैन को और ज़्यादा रिस्क में नहीं डालना चाहता है, इसीलिए वह इस प्रोजेक्ट को आउटसोर्स कर रहा है। लेकिन नैन ऑफिस में आकर बोलती है कि उन्हें प्रोजेक्ट के लिए खुद ही जाना चाहिए। लूजंग नैन के कॉम्पिटिटिव नेचर से बहुत ज़्यादा हैप्पी था, लेकिन वह उसके सेफ्टी के बारे में सोच रहा था। नैन पूछती है कि आपको मेरी सेफ्टी की इतनी ज़्यादा फिक्र क्यों हो रही है। लूजंग बोलता है कि तुम मेरी असिस्टेंट हो तो मुझे तुम्हारी फिक्र तो होगी ही। और नैन पूछती है कि वह असिस्टेंट है इसीलिए वे उसकी फिक्र कर रहे हैं।
लूजंग उसे ट्रीज करने लगता है कि फिर तुम और क्या सुनना चाहती हो, और उसे किस करने जाता है, लेकिन नैन खुद को दूर कर लेती है और बोलती है कि आप सही बोल रहे हो, मैं आपकी असिस्टेंट हूँ, और कहती है कि आज उसे मैरिज के बारे में डिस्कशन करनी है, इसीलिए आज वो जल्दी चली जाएगी। और लूजंग गुस्से में बोलता है कि बिल्कुल तुम आराम से अपना टाइम ले सकती हो, और सोचता है कि प्ले तो तुम मेरे साथ कर रही हो। दूसरी साइड शायन लूजंग को बहुत बार मैसेज करती है लेकिन वह रिप्लाई नहीं कर रहा होता है और इस बात पे शायन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, इसीलिए वह चैंग को कॉल करती है और बोलती है कि जो उसको चाहिए वो उसको देने के लिए तैयार है। और अब वे लूजंग के राइवल के साथ हाथ मिलाकर उसको धोखा देने के लिए तैयार थी। और इसके बाद हम दोनों फैमिली को डिनर टेबल पर देखते हैं, जहां नैन की स्टेप सिस्टर लूजंग से बोलने लगती है कि आप इतने ज़्यादा बिजी हैं, मुझे लगा नहीं था कि आप जियांगलिन और नैन के लिए यहाँ पर आएंगे। ग्रैंडपा बोलते हैं कि हम दोनों फैमिली रिलेटिव्स बनने वाले हैं, इसीलिए सबको एक दूसरे के बारे में सही से जान लेना चाहिए। और नैन के फादर भी उनकी बातों से सहमत थे और वे जियांगलिन और नैन की शादी के लिए बहुत ही खुश नजर आ रहे होते हैं। हम देखते हैं कि जियांगलिन सबके सामने नैन की केयर करने का दिखावा कर रहा होता है, लेकिन नैन उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देती है। यहाँ नैन की स्टेप मदर दोबारा नैन की एलिजिटिमेट चाइल्ड वाली बात लेकर आ जाती हैं, क्योंकि उन्हें कैसे भी करके उसको नीचा दिखाना था। और ऊपर से उसकी स्टेप सिस्टर भी उल्टा सीधा बोलने लगती है और हम देख पाते हैं कि ये सब सुनकर लूजंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और इसीलिए वह उन दोनों को सुनाने लगता है। अब आर्ग्यूमेंट ज़्यादा ना हो इसीलिए ग्रैंडपा उन दोनों की शादी के बारे में डिस्कशन करने लगते हैं और नैन को उसका वेडिंग ड्रेस ट्राई करने के लिए कहते हैं। नैन जब से सब कुछ चुपचाप सुन रही होती है और इसके बाद वहां से जाने लगती है, जब भी उसकी स्टेप सिस्टर बोलती है कि तुम्हारी मदर अपना कुछ सामान यहाँ पर छोड़कर गई थी, और वह उसे अपने साथ लेकर आती है और उसे गुस्से में थप्पड़ मारती है, लेकिन नैन उल्टा उसको थप्पड़ मारती है और कहती है कि गुस्सा तो मुझे होना चाहिए क्योंकि तुम मेरे फियांसे के बच्चे की माँ बनने वाली हो। और उसकी स्टेप सिस्टर बोलने लगती है कि उसको कैसे पता चला, और जब उसे पता चल गया है तो वह जियांगलिन का पीछा क्यों नहीं छोड़ देती है और गुस्से में उसे पुश करने जा ही रही होती है कि खुद ही स्लिप होकर गिरने लगती है और नैन उसको गिरने से बचाने के लिए अपना हाथ देती है, लेकिन खुद भी उसके साथ नीचे गिर जाती है। और आवाज़ सुनकर जियांगलिन भागते हुए आता है और देखता है कि दोनों इंजर्ड हैं, लेकिन वह नैन को छोड़कर उसके स्टेप सिस्टर को उठाकर ले जाने लगता है। जब भी वहाँ पे लूजंग आता है और वह नैन की ऐसी हालत को देख के डर जाता है। और इसके बाद हम जियांगलिन और लूजंग को हॉस्पिटल में देखते हैं, जहाँ पे नैन और उसकी स्टेप सिस्टर का ऑपरेशन चल रहा था। और हम देखते हैं कि जियांगलिन बहुत ही परेशान नजर आ रहा था क्योंकि उसको डर था कि कहीं उसके बच्चे के साथ कुछ हो ना जाए। और लूजंग बोलता है कि उसे इतनी चिंता क्यों हो रही है, और जियांगलिन बोलने लगता है कि नैन उसकी फियांसे है, लेकिन लूजंग बोलता है कि मैंने देखा था कि कैसे तुमने अपनी फियांसे को ना बचाकर किसी और को कैरी करके ले जा रहे थे। जल्दी डॉक्टर आता है और बोलता है कि जो लेडी प्रेग्नेंट थी उनका बच्चा नहीं रहा, और जियांगलिन डॉक्टर पे गुस्सा करने लगता है, लेकिन लूजंग प्रेगनेंसी का नाम सुनकर हैरान था।
थोड़ी देर बाद डॉक्टर नैन को ऑपरेशन थिएटर से बाहर लेकर आते हैं और जियांगलिन गुस्से में नैन का गला दबाने लगता है, जिससे लूजोंग उसको जोरदार थप्पड़ मारता है और नैन से अलग करता है। और जियांगलिन लूजोंग पे गुस्सा करने लगता है कि आप मेरे अंकल हैं, फिर भी आप हमेशा नैन को डिफेंड क्यों करते हैं। और वह बोलने जा ही रहा होता है कि वह नैन से प्यार करता है, लेकिन जब भी वहाँ पे लूजोंग के फादर आते हैं और उन दोनों को रोकते हैं और वे लूजोंग पे गुस्सा करने लगते हैं। लेकिन लूजोंग बोलता है कि आप जियांगलिन को कुछ क्यों नहीं बोलते हैं। और जब ये डॉक्टर नैन की स्टेप सिस्टर को ऑपरेशन थिएटर से बाहर लेकर आता है और उसकी स्टेप मदर नैन पर गुस्सा करने लगती हैं कि वे उनकी डॉटर को मारना चाहती थी, लेकिन यहाँ पे लूजंग नैन का सपोर्ट करता है। और यहाँ नैन गुस्से में बोलने लगती है कि उसकी स्टेप सिस्टर प्रेग्नेंट है तो क्या उसमें भी उसी की गलती है, और बोलती है कि उसकी स्टेप सिस्टर ने उसको पुश किया था। और जियांगलिन से बोलने लगती है कि तुम मेरे फियोन्से हो, लेकिन जब मेरी स्टेप सिस्टर का मिसकैरेज हुआ तो तुम मुझे मारने की कोशिश कर रहे थे। और बता देती है कि मुझे पता है कि तुम उस चाइल्ड के फादर थे जब भी तुम ऐसा कर रहे थे। लेकिन जियांगलिन बोलता है कि ये सच नहीं है, लेकिन अब उसको पता चल गया था कि उसकी सच्चाई बाहर आ गई है, इसीलिए वह नैन से माफ़ी मांगने लगता है कि उससे गलती हो गई और कहता है कि ऐसा नेक्स्ट टाइम कभी भी नहीं होगा। लेकिन अब नैन उनके रिलेशनशिप को लेकर श्योर नहीं थी और उसने जियांगलिन के अपार्टमेंट में भी रहने से मना कर दिया था। बाद में नैन जियांगलिन से बोलती है कि मेरी माँ कभी भी ऐसे आदमी से शादी करने को नहीं बोलेंगी जो मुझे ऑलमोस्ट मारने वाला था। जियांगलिन उसे पहले मनाने की कोशिश करता है, लेकिन जब वह नहीं मानती है तो वह झूठ बोल देता है कि आंटी ने मरने से पहले कहा था कि वह उसके लिए कोई इंपॉर्टेंट गिफ्ट छोड़कर जाएंगी और वेडिंग होने के बाद ही उसे वह गिफ्ट मिलेगा और अगर वह एंगेजमेंट को कैंसिल कर देगी तो वह गिफ्ट को नहीं देख पाएगी। लेकिन रियलिटी में जियांगलिन को तो पता था कि उसे वेडिंग के बाद उसकी मदर की प्रॉपर्टी मिल जाएगी। जियांगलिन बोलता है कि मैं तुम्हें गिफ्ट के लिए ब्लैकमेल नहीं कर रहा हूँ, मैं सही में तुमसे प्यार करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। लेकिन नैन को लगता है कि शायद वे कोई ट्रिक्स प्ले करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जियांगलिन बोलता है कि उसे शादी के बाद खुद ही पता चल जाएगा। अब नैन सोच रही होती है कि आखिरकार उसकी मदर उसके लिए क्या गिफ्ट छोड़कर गई थी और वह उसे ढूंढने की सोचती है क्योंकि उसके लिए वह गिफ्ट बहुत ज़्यादा प्रेशियस था। इसीलिए वह जियांगलिन की बातों में आकर बोल देती है कि वह एंगेजमेंट को ब्रेक नहीं करेगी। जल्दी वहाँ पे ग्रैंडपा आते हैं और वे जियांगलिन की तरफ से उससे माफ़ी मांगते हैं और यहाँ बोलते हैं कि मुझे पता है कि तुम्हारे और लूजंग के बीच में क्या चल रहा है, लेकिन तुम इतना समझ जाओ कि तुम दोनों एक अलग दुनिया से बिलोंग करते हो। नैन लूजंग और अपने बारे में बताना चाहती थी कि वे लूजंग से प्यार करती है, लेकिन ग्रैंडपा कुछ नहीं सुनते हैं और ऊपर से उसको धमकी देने लगते हैं कि अगर वे उनकी बात नहीं मानेगी तो वे उसकी फैमिली को बर्बाद कर देंगे। और अब नैन डर जाती है कि कहीं ग्रैंडपा उसके फादर के साथ कुछ करना दें। बाद में जब नैन की आंख खुलती है तो वह देखती है कि लूजंग उसी के पास बैठा हुआ है और वह बोलती है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं। लूजंग बोलता है कि तुम सही में जियांगलिन से शादी करना चाहती हो और नैन सोच रही होती है कि उसे जानना है कि उसकी मदर उसके लिए क्या छोड़कर गई हैं, इसीलिए वह बोलती है कि हाँ, जियांगलिन से वह शादी करना चाहती है। और लूजंग को गुस्सा आता है और वह बोलता है कि तुम मुझसे इतनी ज़्यादा प्यार करती हो कि इतना कुछ होने के बाद भी तुम मुझसे शादी करने के लिए तैयार हो। मन में नैन सोचती है कि अभी भी आप मेरी इतनी ज़्यादा केयर कर रहे हो और लूजंग सोच रहा होता है कि तुम मेरे बारे में कभी क्यों नहीं सोचती हो कि मुझे कैसा फील हो रहा है।
और उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि इतना होने के बाद भी वे जियांगलिन से शादी क्यों करना चाहती है। नैन कुछ आगे बोलती कि जब भी लूजंग के पास शायन की कॉल आती है और वह उससे बात करने के लिए वहाँ से चला जाता है और शायन बताती है कि उनके प्रोजेक्ट में कुछ दिक्कत आ गई है और लूजंग का शक चैंग पे जाता है। बाद में लूजंग नैन को कॉल करने की सोचता है, लेकिन उसे लगता है कि शायद वह सो रही होगी, उसे डिस्टर्ब करना सही नहीं होगा और वह उसका कॉल का वेट करने लगता है। और दूसरी साइड नैन भी बहुत ज़्यादा बेचैन थी क्योंकि उसने देख लिया था लूजंग के पास शायन की कॉल आई थी और वह सोचती है कि उसे लूजंग को कॉल करनी चाहिए या नहीं, लेकिन नैन से कंट्रोल नहीं होता है और वह लूजंग को कॉल करती है और पूछती है कि अभी तक आप सोए नहीं। लूजंग कहता है कि तुम इतनी रात में ये पूछने के लिए कॉल कर रही थी। और फिर नैन शायन के कॉल के बारे में पूछने लगती है और वह बता देता है कि उनके प्रोजेक्ट में कुछ दिक्कत आ गई थी, लेकिन वे खुद हैंडल कर लेगा। नैन बोलती है कि मुझे लगा कि शायन की कॉल आई है तो आप दोनों एक दूसरे के साथ हैं। और ये सुनकर लूजंग को गुस्सा आता है कि तुमने कॉल इसीलिए किया था क्योंकि तुम जानना चाहती थी कि मैं शायन के साथ डेट पर हूँ या नहीं। नैन कहती है कि मैं आपकी असिस्टेंट हूँ, इसीलिए मुझे अपने बॉस की फिक्र हो रही थी। और इस बात पर लूजंग को और ज़्यादा गुस्सा आता है। दूसरी साइड नैन की स्टेप सिस्टर जियांगलिन पर गुस्सा कर रही होती है कि नैन ने उनके बच्चे को मार दिया, फिर भी वह उससे शादी करने जा रहा है। और यहाँ पे जियांगलिन बता देता है कि नैन से शादी करने के बाद उसे उसकी मदर की प्रॉपर्टी मिल जाएगी। यहाँ ये भी बता देता है कि नैन की मदर को हॉस्पिटल कोई और लेकर आया था, लेकिन लकली जब उसकी मदर की आंखें खुली तो उन्होंने उसे अपने सामने देखा और उन्हें लगा कि उसने उनकी जान बचाई थी और उसे पता था कि लू फैमिली अपने शेयर उसे कभी भी नहीं देगी, इसीलिए वे किसी भी कीमत पर नैन की मदर के प्रॉपर्टी को हथियाना चाहता था। और ये सब जानने के बाद नैन की स्टेप सिस्टर भी उसका साथ देने के लिए तैयार थी। दूसरी साइड नैन ढूंढने की कोशिश करती है कि उसकी मदर उसके लिए क्या छोड़कर गई थी, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता है और उसे शक होता है कि कहीं जियांगलिन उससे झूठ तो नहीं बोल रहा था। नेक्स्ट जब नैन ऑफिस आती है तो लिली बताती है कि यहाँ पर शायन ट्रांसफ़र होकर आ चुकी है और नैन एक एम्प्लॉय को नोटिस करती है और उसे पता चल जाता है कि पक्का ग्रैंडपा उस पर नज़र रखने के लिए उसे हायर करके लाए हैं। बाद में नैन लूजंग के पास आती है और लूजंग उनके प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होने से मना करता है, जिस पर नैन बोलने लगती है कि शायन उसमें पार्टिसिपेट कर सकती है तो वो क्यों नहीं। लेकिन लूजंग कहता है कि बस शायन एक मंथ के लिए यहाँ पे ट्रांसफ़र होके आई है और नैन को ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। लूजंग पूछता है कि उसने जियांगलिन के अपार्टमेंट को छोड़ दिया है तो अब वे कहाँ पे रह रही है और नैन बताती है कि उसका अपना अपार्टमेंट है और वे वहीं पे रह रही है और लूजंग उसे अपना ध्यान रखने के लिए बोलता है। और लूजंग को शक होता है कि जो उनके प्रोजेक्ट में प्रॉब्लम आ रही है वह चैंग ही करवा रहा है। जब नैन अपने अपार्टमेंट में पहुंचती है तो देखती है कि उसके मिरर पर थ्रेटन नोट है और उसके फोटोज़ को भी कट करके फेंक दिया गया है, इसीलिए वह घबराकर लूजंग को कॉल करती है और इस बारे में बताती है। और लूजंग जल्दबाजी में उसके अपार्टमेंट पहुंचता है और नैन उस इंसिडेंट से बहुत ही डर चुकी थी। लूजंग नैन को सुलाने की कोशिश करता है लेकिन नैन उसे यहाँ से जाने से मना करती है।
लूजंग कहता है कि वे कहीं नहीं जाने वाला है और उसके पास लेट जाता है और बाद में सोचता है कि अगर चैंग ये सब तुम्हारा काम है तो मैं तुमको नहीं छोड़ने वाला हूँ। बाद में जब नैन की नींद खुलती है तो वे देखती है कि लूजंग उसके पास लेटा हुआ है और वह सोचती है कि काश तुमने मेरी मदर की जान बचाई होती तो आज मुझे जियांगलिन से शादी नहीं करनी पड़ती। और उसे डर था क्योंकि ग्रैंडपा ने उसे वार्न किया था और वह समझ गई थी कि वे दोनों कभी एक नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट जब नैन ऑफिस जाती है तो उसे पता चलता है कि किसी ने उनके कंपनी के ट्रेड सीक्रेट को ऑनलाइन पोस्ट कर दिया है और सबको लगता है कि नैन ने किया है क्योंकि सारा एविडेंस उसी के खिलाफ था। लेकिन यहाँ पे पता चलता है कि ट्रेड सीक्रेट को शायान ने चोरी की थी और शायान और चैंग के कज़न दोनों मिलकर नैन को ट्रैप कर देते हैं और ऊपर से पुलिस को भी बुला लेते हैं। लेकिन जब भी वहाँ पे लूजोंग आता है और पुलिस से बोलता है कि ये उनकी कंपनी का मैटर है तो पहले वे खुद ही इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है। नैन लूजोंग से बोलती है कि उसने डॉक्यूमेंट को लीक नहीं किया है और वह अपने इनोसेंस का प्रूफ लेकर आएगी, इसीलिए वह सीसीटीवी फुटेज को चेक करने के लिए जाती है और वहाँ पे लूजोंग पहले से ही मौजूद था और उस पर गुस्सा करने लगता है कि मैंने तुम्हें इन चीज़ों से दूर रहने के लिए बोला था, क्योंकि उसको पता था कि नैन को जानबूझकर फ्रेम किया जा रहा है और उसे उसकी सेफ्टी की चिंता थी। लेकिन नैन जिद पे अड़ी हुई थी और यहाँ पे पता चलता है कि रात वाली फुटेज डिलीट हो गई है। बाद में लूजंग को याद आता है कि शायन उनके कंपनी में आना चाहती थी और उसने जानबूझकर उसके साथ नाटक किया था ताकि वे उनके ऑफिस में आ सके और उसे पता चल जाता है कि यहाँ वे नैन को फ्रेम करने के लिए आई थी। दूसरी साइड चैंग की कजन नैन को लूजंग से रिलेट करके उसके कैरेक्टर के बारे में उल्टा सीधा बोल रही होती है, इसीलिए गुस्से में नैन उसको थप्पड़ मारती है। और जब ये लूजंग शायान को अपने ऑफिस में बुलाता है और नैन को लगता है कि शायद लूजंग उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा है, लेकिन अंदर लूजंग शायन को कन्फ्रंट करता है और उसके पास एविडेंस भी था कि वह चैंग की कज़न के साथ मिलकर उनके कंपनी के साथ फ्रॉड कर रही थी, इसीलिए वह पुलिस को बुलाकर उन दोनों को ले जाने के लिए बोलता है। और जब भी वहाँ पे नैन आती है और लूजंग कहता है कि मैंने तुमसे मना किया था इन चीज़ों में इन्वॉल्व होने के लिए, लेकिन तुम मेरी सुनती नहीं हो। और जब भी नैन को कोई बाहर से आवाज़ देता है कि उसके लिए किसी ने फ्लावर्स भेजे हैं और नैन उसको कलेक्ट करने के लिए जाती है, जब भी गुस्से में लूजंग आता है और वह देखता है कि ये फ्लावर्स जियांगलिन ने भेजा है और वह गुस्सा करने लगता है कि क्या तुम सही में उससे शादी करने जा रही हो और क्या तुम्हारी मदर ऐसे आदमी के साथ तुम्हारी शादी करने की सोचती। और नैन नोटिस करती है कि ऑफिस के सारे लोग उन्हें ही देखे जा रहे हैं, इसीलिए वे बोलती है कि जियांगलिन ने उसकी माँ की जान बचाई थी, इसीलिए वे दोनों शादी करने वाले हैं। लेकिन लूजंग को उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वे सारे एम्प्लॉयज़ को गुस्से में वहाँ से जाने के लिए बोलता है। और जब ही नैन के पास जियांगलिन की कॉल आती है कि क्या उसने फ्लावर रिसीव कर लिया और बोलता है कि कल उसे वेडिंग ड्रेस ट्राई करने जाना है, उसे याद है ना, और नैन हाँ बोल के कॉल कट कर देती है। और लूजंग गुस्से में नैन को अपने ऑफिस में लेकर आता है और कहता है कि तुम मेरे साथ मेरे प्लेस पर रह रही हो, लेकिन फिर भी तुम किसी और आदमी से शादी करने जा रही हो। और ये चीज़ ग्रैंडपा का आदमी सुन लेता है और उनको इन्फॉर्म करता है कि मिस नैन यंग मास्टर के हाउस में रह रही हैं। लूजंग नैन से बोलता है कि तुम मुझे जानबूझकर इरिटेट क्यों कर रही हो और जियांग लिन ने तुम्हारी माँ की जान कब बचा ली। लेकिन नैन बोलती है कि आपका इससे कोई भी लेना देना नहीं है और वहाँ से जाने लगती है। लेकिन लूजंग उसको रोककर ज़बरदस्ती उसको किस करने लगता है और बाहर से लिली उन दोनों की बातें सुन लेती है।
लूजंग गुस्सा कर रहा होता है और नैन बोलती है कि आपको डर नहीं लगता है किसी को कंपनी में हमारे बारे में पता चल जाएगा, लेकिन लूजंग कहता है कि उसे कोई भी डर नहीं है। नैन कहती है आप पागल हो गए हैं, लेकिन लूजंग कहता है कि तुम ऐसी क्यों हो, क्या तुम हमेशा सबसे डरती ही रहोगी। थोड़ी देर बाद लूजंग के पास चैंग की कॉल आती है और लूजंग उसको वार्न करता है कि नेक्स्ट टाइम अगर उसने उसके लिए कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश की तो वह उसको नहीं छोड़ने वाला है। लेकिन चैंग लूजंग से उल्टा बोलता है क्योंकि वह लूजंग से हार गया था और वह कैसे भी करके लूजंग से इसका रिवेंज लेना चाहता था। जल्द ही जियांगलिन नैन के पास उसको पिकअप करने के लिए आता है। नैन पूछती कि आज वो उसको पिकअप करने के लिए कैसे आ गया, जिससे जियांगलिन कहता है कि ग्रैंडपा ने बोला था और नैन समझ जाती है कि उसने सही सोचा था, वह एम्प्लॉय पक्का ग्रैंडपा का ही आदमी है और ग्रैंडपा उस पर नज़र रख रहे हैं। जियांगलिन उसको जॉब क्विट करने के लिए बोलता है क्योंकि वह चाहता था कि शादी के बाद नैन घर पे रहे क्योंकि उसे बच्चे की प्लानिंग करनी थी। लेकिन नैन को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है और वह गुस्से में कार को रोकने को बोलती है और वहाँ से जाने लगती है। जियांगलिन उसको मनाने के लिए उसके पीछे आता है और जब भी उसके साइड से एक कार आती है और पानी का सारा छींटा उसके ऊपर चला जाता है, जिससे नैन बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। नैन तो अब लूजंग के अपार्टमेंट पे रहा करती थी, इसीलिए जब वे आती है तो देखती है कि लूजंग ड्रिंक कर रहा है क्योंकि वे पिछले वाले इंसिडेंट की वजह से बहुत ज़्यादा गुस्से में था। नैन पूछती है कि क्या आपने जियांगलिन के ऊपर कार से पानी फेंका था, लेकिन लूजंग कहता है कि उसके पास इतना फालतू टाइम नहीं है। लेकिन नैन को तो पूरा यकीन था कि वे लूजंग ही थे और वह दोबारा पूछती है, लेकिन अभी भी लूजंग मना कर देता है, जिससे नैन को बहुत ही गुस्सा आता है और वह कहती है कि जल्दी वे वेडिंग ड्रेस ट्राई करने जाने वाली है और लूजंग गुस्सा करने लगता है कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो, तुम अभी भी उस जियांगलिन से शादी करना चाहती हो। नैन बोलती है कि जियांगलिन ने उसकी मदर की जान बचाई थी, लेकिन यहाँ एक फ्लैशबैक से पता चलता है कि जब नैन की स्टेप मदर ने नैन की मदर को घर से बाहर निकाल दिया था तो अचानक से उनकी तबीयत खराब हो जाती है और जब भी लूजंग अपने सेक्रेटरी के साथ वहाँ पे आ रहा होता है और वह देखता है कि नैन की मदर की तबीयत बहुत ही खराब हो गई है और वह उनको हॉस्पिटल लेकर आता है और उनका ट्रीटमेंट करवाता है। लेकिन लूजंग को कुछ ऑफिशियल काम आ जाता है, इसीलिए वह जियांगलिन को हॉस्पिटल आने को बोलता है। बाकी हमें एज ऑडियंस पता नहीं था कि जब नैन की मदर होश में आई थी तो उन्होंने जियांगलिन को अपने सामने देखा था और उन्हें लगा था कि उसने ही उनकी जान बचाई है। लेकिन ये चीज़ लूजंग नैन को नहीं बताता है और वह सोचता है कि अगर वह उस दिन जियांगलिन को नहीं बुलाया होता तो आज नैन की शादी उससे हो रही होती। नेक्स्ट डे नैन ऑफिस में सारे कलीग्स को वेडिंग इनविटेशन कार्ड दे रही होती है और सबको शादी में आने के लिए बोलती है, लेकिन लेली कहती है कि तुम पक्का जियांगलिन से शादी करना चाहती हो, जिससे नैन हाँ बोलती है। लेकिन नैनी को समझ में नहीं आ रहा था कि अगर नैन मिस्टर लू को पसंद करती है तो वह किसी और से शादी क्यों करने जा रही है। बाद में नैन लूजंग को कार्ड देने के लिए जाती है, लेकिन लूजंग अभी भी नैन को लेकर बहुत ही परेशान दिख रहा था और उसे वेडिंग कार्ड को देखकर और ज़्यादा गुस्सा आता है। थोड़ी देर बाद सॉन्ग नियान लूजंग को कॉल करके बोलता है कि मैंने यहाँ पे नैन को देखा है, वह वेडिंग ड्रेस ट्राई करने के लिए आई है। और लूजंग पूछने लगता है कि वह इस वक्त कहाँ पर है और एड्रेस सेंड करने के लिए बोलता है। और सॉन्ग नियान को एड्रेस भेजते हुए कुछ टाइम भी नहीं होता है और लूजंग वहाँ पे पहुँच जाता है और सॉन्ग नियान कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही जल्दी नहीं आ गए, लेकिन लूजंग तो नैन की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान था और फ्रस्ट्रेटेड भी नजर आ रहा होता है। दूसरी साइड नैन की स्टेप सिस्टर जियांगलिन पे गुस्सा कर रही होती है जब उसको पता चलता है कि जियांगलिन नैन के साथ वेडिंग ड्रेस ट्राई करने के लिए गया है। लेकिन जियांगलिन बोलता है कि शादी होने के बाद जब उसे नैन की मदर की प्रॉपर्टी मिल जाएगी तो वह नैन को डिवोर्स दे देगा। और अंदर से नैन ये सब सुन लेती है और वह समझ जाती है कि वह बस उसकी मदर की प्रॉपर्टी के लिए उसे शादी कर रहा है, लेकिन उसने अपनी मदर से प्रॉमिस किया था, इसीलिए वह अभी भी उससे शादी करने के लिए तैयार थी। जल्दी वहाँ पे लूसंग आता है और नैन उसे देख के घबरा जाती है और पूछती है कि आप यहाँ पे क्यों आए हैं। और लूसंग बोलता है कि तुमने अभी सुन ही लिया होगा कि जियांगलिन क्या बोल रहा था, फिर भी तुम उससे शादी करना चाहती हो। और नैन हाँ बोलती है क्योंकि उसे अपनी मदर की आखिरी विश को पूरा करना था। लेकिन लूसंग यहाँ पे बता देता है कि जियांगलिन ने उसकी मदर की जान नहीं बचाई थी बल्कि उसने बचाई थी। और ये सुन के नैन हैरान हो जाती है और उसे कैसे भी करके अब एविडेंस ढूंढना था ताकि वे जियांगलिन से अपनी शादी को रोक सके। इसीलिए वह अपनी मदर के रूम में जाकर एविडेंस ढूंढने लगती है और उसे एक डॉक्यूमेंट मिलता है जिसमें लिखा हुआ था कि जिस दिन उसकी शादी होगी उस दिन उसकी मदर की प्रॉपर्टी उसके हस्बैंड को मिल जाएगी। और नैन गुस्से में उस डॉक्यूमेंट को फाड़ कर फेंक देती है। जल्दी नैन देखती है कि उसकी स्टेप सिस्टर उसकी और उसकी मदर की फोटो जला रही है और जियांगलिन भी उसका सपोर्ट कर रहा होता है, इसीलिए वह गुस्से में उसको थप्पड़ मारती है और यहाँ उसे बोल देती है कि मुझे तुम्हारी रियलिटी अच्छी तरीके से पता चल गई है कि तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहते हो। और जियांगलिन फिर से शरीफ बनने का नाटक करने लगता है, लेकिन उसकी स्टेप सिस्टर उसको सुनाने लगती है। लेकिन आज नैन अपनी मदर की वजह से बहुत ज़्यादा इमोशनल थी और ऊपर से उसकी स्टेप सिस्टर उसकी मदर की एक हैंकरचीफ को दिखाकर ब्लैकमेल करने लगती है और उसी की आंखों के सामने उस हैंकरचीफ को आग में फेंक देती है और नैन उस हैंकरचीफ को आग से निकालने लगती है, लेकिन लूजंग आकर उसको रोकता है क्योंकि वह ऐसे करके खुद को हर्ट कर सकती थी। और नैन की आंखों के सामने उसकी मदर की आखिरी निशानी भी जल जाती है। लूजंग को तो उन दोनों पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन जियांगलिन अभी भी शरीफ बनने का नाटक करता है और नैन से बोलता है कि वह उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। अब फाइनली नैन की शादी जियांगलिन से होने जा रही होती है और नैन अपनी बेस्ट फ्रेंड को एक डॉक्यूमेंट देती है। जल्दी वहाँ पे लूजंग आता है और कहता है कि फाइनली तुम जियांगलिन से शादी करने जा रही हो। और नैन कहती है कि यही ठीक है क्योंकि वे दोनों एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं और वहाँ से चली जाती है। लेकिन दर्द दोनों के आंखों में साफ नजर आ रहा था। अब नैन ब्राइडल एंट्री लेती है और लूजंग उसको ही देखे जा रहा था और उसके साथ बिताए गए सारे मोमेंट्स को याद करने लगता है कि हमेशा वे एक दूसरे के साथ बस आर्गूमेंट ही करते रहते थे। अब नैन दिल पे पत्थर रख के जियांगलिन से शादी करने जा रही थी और लूजंग को मन ही मन में माफ़ी मांगती है क्योंकि उसको पता था कि ग्रैंडपा उन्हें कभी भी एक नहीं होने देंगे। लूजंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वह चाह ही रहा होता है कि उसके फादर उसको रोक लेते हैं। अब दोनों की मैरिज सेरेमनी शुरू होती है और लूजंग से ये सब देखा नहीं जा रहा था और नैन भी जियांगलिन से शादी करने से मना कर देती है और नैन अपनी बेस्ट फ्रेंड को सबको एविडेंस दिखाने को बोलती है और इसके बाद उसकी बेस्ट फ्रेंड सबको वीडियो सेंड कर देती है जिसमें जियांगलिन और नैन की स्टेप सिस्टर एक साथ थे। और नैन जियांगलिन से बोलने लगती है कि जब तुम्हारा अफेयर मेरी सिस्टर के साथ चल रहा था तो तुम मुझसे शादी क्यों कर रहे हो। और यहाँ नैन सबको बता देती है कि जियांगलिन बस उसकी मदर की प्रॉपर्टी के लिए उससे शादी कर रहा था, जिससे जियांगलिन को नैन पर बहुत गुस्सा आता है और वह उसको मारने के लिए जाता है, लेकिन लूजंग उसको आकर रोकता है और लूजंग के फादर उस पर गुस्सा करने लगते हैं और तमाशा बंद करने को कहते हैं, लेकिन लूजंग उल्टा उनको सुनाकर नैन को वहाँ से लेकर भाग जाता है और लूजंग के फादर अपने आदमी को उनके पीछे भेजते हैं। लूजंग कहता है कि वह उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है क्योंकि वह उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। और जब भी उसके फादर का आदमी आता है और उन्हें वापस चलने को कहता है, दूसरी साइड जियांग लिन को समझ में आ जाता है कि सब कुछ खत्म हो गया है और वह पागलों की तरह बिहेव करने लगता है। नैन की स्टेप सिस्टर उसके पास आती है तो वह उसको भी धक्का दे देता है और नैन के फादर जियांग लिन पर गुस्सा करने लगते हैं कि वह उनकी दोनों डॉटर की लाइफ खराब करना चाहता था, लेकिन जियांग लिन अभी भी हार नहीं मान रहा होता है। बाद में लूजंग अपने फादर के बुलाने पर उनके पास आता है और उसके फादर गुस्सा करने लगते हैं कि उसने नैन को अपने साथ भगा के लू फैमिली का नाम मिट्टी में मिला दिया है। लेकिन लूजंग कहता है कि आपको अपने फैमिली के नाम की पड़ी है, लेकिन आपको ये नहीं दिखा कि जियांग लिन नैन की लाइफ खराब करने चाह रहा था। लेकिन उसके फादर अभी भी उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे और दोनों के बीच में आर्गुमेंट होने लगता है। जब नैन ऑफिस में आती है तो लिली उसके लिए बहुत ज़्यादा हैप्पी थी कि उसने जियांग लिन से शादी नहीं की और सबको पता चल गया था कि नैन और मिस्टर लू एक दूसरे से प्यार करते हैं। और जब नैन लूजंग के ऑफिस में जाती है तो सारे कलीग्स उसे ही देखे जा रहे होते हैं। दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि लिली आकर बताती है कि उनके प्रोजेक्ट में कुछ दिक्कत आ गई है और नैन और लूजंग वहाँ से जाने के लिए निकलते हैं। और यहाँ पे लूजंग चैंग पे गुस्सा करता है क्योंकि उसको पता था कि ये सारा किया कराया चैंग का ही है और वह बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट नजर आ रहा था। नैन को पता था कि ये प्रोजेक्ट लूजंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसीलिए उसे कंफर्ट करती है और बोलती है कि सब ठीक हो जाएगा। दूसरी साइड नैन की स्टेप सिस्टर जियांग लिन पे गुस्सा कर रही होती है, लेकिन जियांग लिन उल्टा अपनी शादी की वजह से बहुत ही फ्रस्ट्रेट था और वह उल्टा नैन की स्टेप सिस्टर को सुनाने लगता है और अब उसे कैसे भी करके लूजंग और नैन से अपने बेइज्जती का रिवेंज लेना था। दूसरी साइड लूजंग नैन को होटल रूम में लेकर आते हैं और उसे रेस्ट करने के लिए बोलते हैं, लेकिन नैन को पता था कि अभी लूजंग बहुत ज़्यादा परेशान है और उसे कैसे भी करके सब कुछ ठीक करना था और वे कहीं जा ही रही होती है कि कोई आदमी उसको किडनैप कर लेता है। और इसके बाद चैंग लूजंग को कॉल करता है और नैन को लेकर ब्लैकमेल करने लगता है। लूजंग चैंग को बोलता है कि अगर तुमने नैन के साथ कुछ भी करने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। लेकिन हम देखते हैं कि चैंग नैन को टॉर्चर कर रहा होता है और उसे पता चल गया था कि नैन लूजंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब भी वहाँ पे लूजंग आता है और नैन भाग के लूजंग को गले लगा लेती है, लेकिन इसी बीच चैंग के आदमी लूजंग के सर पे हिट कर देते हैं जिससे वो बेहोश हो जाता है और नैन बहुत ज़्यादा डर जाती है और रोने लगती है। जल्दी चैंग के आदमी बताते हैं कि पुलिस आ गई है और वे वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद हम नैन को हॉस्पिटल में देखते हैं और जब वह होश में आती है तो वह डॉक्टर से लूजंग के बारे में पूछने लगती है और डॉक्टर बताता है कि उन्हें कुछ हेड इंजरी हुई है और वे कोमा में पहुंच गए हैं। और ये सुन के नैन बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है और वह लूजंग को देखने के लिए जाती है और उनसे माफ़ी मांगने लगती है कि सारी मेरी गलती है, प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और जब भी वहाँ पे ग्रैंड आते हैं और नैन को बोलते हैं कि वे लूजंग की लाइफ से चली जाए क्योंकि उसी की वजह से लूजंग की ऐसी हालत हुई है। और नैन उनसे प्रॉमिस करती है कि वे हमेशा के लिए उनसे अलग हो जाएगी, लेकिन वे जब तक उसको लूजंग के पास रहने दे जब तक वे होश में नहीं आ जाते।
अब जियांगलिन ग्रैंडपा को मनाकर लूजंग के प्लेस पर लू कंपनी में आता है और वह उनके प्लेस को हथियाना चाहता था और इस बात पे नैन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। लेकिन जब भी वहाँ पर मिस्टर लू आते हैं जो कोमा से बाहर आ गए थे और वे जियांगलिन को गुस्से में वहाँ से बाहर निकाल देते हैं और वे नैन पे भी गुस्सा करने लगते हैं कि वह उनकी बात कभी क्यों नहीं सुनती है और नैन इमोशनल होकर उनको किस करती है और लूजंग उसे किस करने जा ही रहे होते हैं कि कोई आदमी बाहर से आवाज़ देता है कि इन्वेस्टिगेशन के लिए पुलिस आई हुई है। और अब लूजंग चैंग के खिलाफ एविडेंस देता है और पुलिस भी अब चैंग के खिलाफ एक्शन लेने के लिए तैयार थी। नैन अभी भी ग्रैंडपा की बातों को ही सोच रही होती है, लेकिन लूजंग कहता है कि उसे किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है, वह उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और उसे गले लगा लेता है। और अब वे नैन को लू फैमिली में लेकर आता है, लेकिन उसके फादर दोबारा उन दोनों को एक साथ देखकर गुस्सा करने लगते हैं। लेकिन लूजंग कहता है कि मैं नैन से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं किसी भी कीमत पे इसका साथ नहीं छोड़ सकता हूँ। लेकिन उनके फादर उल्टा लूजंग को पनिश करने लगते हैं, जिससे नैन उनको रोकती है। लेकिन लूजंग कहता है कि डैड आप कुछ भी कर लीजिए, लेकिन मैं नैन को हमेशा ही प्यार करता रहूँगा। बाद में नैन लूजंग से पूछती है कि वह ठीक तो है ना, लेकिन लूजंग कहता है कि उसे फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, वह सब कुछ हैंडल कर लेगा। और वैसे भी उसको पता है कि उसके फादर उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और एक ना एक दिन वे उनके रिश्ते के लिए तैयार भी हो जाएंगे। और नैन को लूजंग पे पूरा यकीन था। नेक्स्ट डे जियांगलिन फिर से नैन के ऑफिस में आता है और उसके साथ बुरा बर्ताव करने की कोशिश करता है। जब भी वहाँ पे लूजंग आता है और वह जियांगलिन पे गुस्सा करने लगता है और बोलता है कि वह जल्द ही नैन से शादी करने वाला है और अगर उसने नैन के साथ कुछ भी करने की कोशिश की तो उसके लिए अच्छा नहीं होगा और उसे सुनाकर उसे वहाँ से बाहर जाने को बोलता है। बाद में नैन पूछती है कि क्या आप सच बोल रहे थे कि आप मुझसे शादी करना चाहते हैं, और लूजंग कहता है क्यों तुम्हें मेरी बातें झूठी लग रही थी, और उसके साथ रोमांटिक होने लगता है। लेकिन नैन उसे टीज करते हुए बोलती है कि किसने कहा कि मैं आपकी वाइफ बनना चाहती हूँ। और जब वे ऑफिस से बाहर आती है तो सारे कलीग्स दरवाजे के ऊपर कान लगाकर उनकी बातें सुन रहे होते हैं और लिली उन दोनों को लेकर टीज करने लगती है और नैन भी अब बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। दूसरी साइड ग्रैंडपा जियांगलिन पर उसकी हरकतों के लिए गुस्सा कर रहे होते हैं और अब वे भी जियांगलिन के खिलाफ थे और नैन के फादर भी नैन की स्टेप सिस्टर को जियांगलिन से दूर रहने के लिए बोलते हैं, जिससे वे रोने लगती है। अब फाइनली नैन और जियांगलिन के बीच में सब कुछ ठीक था और वह नैन को बताता है कि जब तुमने मुझको फर्स्ट टाइम किस किया था जब भी मुझे तुमसे प्यार हो गया था और जब से मैं तुम्हारी फिक्र करने लगा था, लेकिन मैं तुमको बता नहीं पा रहा था कि मैं तुमसे कितना ज़्यादा प्यार करने लगा हूँ। और नैन ये जानकर उसको किस करती है और लूजंग फॉर्मली उसे प्रपोज करता है और उसे रिंग पहनाता है और इसके बाद दोनों म्यूचुअली एक दूसरे को किस करते हैं और ये मूवी यहीं पे खत्म होती है। So thank you friends for watching this video. अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जब तक के लिए bye bye and take care.